का जीडीसी में स्वागत है। गुड इवनिंग, नमस्कार, शुभ संध्या। थोड़ा सा लेट सही, लेकिन हम ट्रैक पर आ चुके हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे लिए जो है तमिलनाडु DRUG INSPECTOR 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अकेला तमिलनाडु DRUG INSPECTOR एग्जाम में नहीं, बहुत सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसको बिल्कुल रट लीजिए, दिमाग में बसा लीजिए बिल्कुल एक तरीके से कि the flow properties of drug can be determined by the flow property of drug can be determined by the, कैसे डिटरमाइन करेंगे आप फ्लो प्रॉपर्टी को? फ्लो प्रॉपर्टी को डिटरमाइन करने के लिए क्या करेंगे आप, कौन सी मेथड यूज करेंगे? तो करेक्ट आंसर क्या है? एंगल ऑफ रिपोज। क्या है? एंगल ऑफ रिपोज। तो उसके एक्सप्लेनेशन पर आते हैं हम। तो फ्लोएबिलिटी क्या होती है उसको देखेंगे कि capacity of any substances to flow is called the flowability. Clear है? किसी भी सब्सटेंस की फ्लो होने की एबिलिटी क्या कहलाती है? फ्लोएबिलिटी कहलाती है। उसके बाद फ्लो प्रॉपर्टी को मेजर करने के बहुत सारे इंडेक्सेस हैं, आपने पढ़े होंगे, angle of repose, Carr's index, Hausner ratio. उनमें से एक इंपॉर्टेंट जो इंडेक्स है वो है आपका एंगल ऑफ रिपोज, जिसको हम फिक्स्ड कॉन मेथड से फाइंड आउट करते हैं, डिटरमाइन करते हैं फिक्स्ड कॉन मेथड से। ये आपको दिख रहे होंगे, देख पा रहे होंगे आप लोग इस मेथड को। तो इस मेथड के थ्रू हम क्या करते हैं, एंगल ऑफ रिपोज डिटरमाइन करते हैं किसी भी कंपाउंड का, किसी भी ड्रग मॉलिक्यूल का जो कि पाउडर या ग्रेनुल्स के फॉर्म में है। तो किसके फॉर्म में है? पाउडर या ग्रेनुल्स के फॉर्म में है, तो हम वह डिटरमाइन कर लेते हैं। तो यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात है, सबसे बड़ी बात क्या है कि यहाँ पर जो आप फ्लो प्रॉपर्टी मेजर करोगे तो उसमें जो एंगल ऑफ रिपोज की वैल्यू आएगी वो कम से कम होनी चाहिए। अच्छे फ्लो के लिए एंगल ऑफ रिपोज की वैल्यू क्या होनी चाहिए बेटा? कम से कम होनी चाहिए, बहुत ही कम होनी चाहिए वैल्यू। जितनी कम होगी उतने ही फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी होगी। जैसे कि आप देख पा रहे होगे यहाँ पर एक्सीलेंट फ्लो के लिए फ्लो प्रॉपर्टी, एक्सीलेंट फ्लो के लिए एंगल ऑफ रिपोज 25 से 30 डिग्री के बीच में होना चाहिए। गुड फ्लो के लिए 31 टू 35 के बीच में होना चाहिए। फेयर फ्लो के लिए 36 टू 40 के बीच में होना चाहिए। और उसके बाद पासेबल को अगर देखें, पासेबल का मतलब होता है जस्ट पास हो जाए हमारा फ्लो प्रॉपर्टी जो मेजरमेंट है, फ्लो प्रॉपर्टी पैरामीटर उसमें जस्ट पास हो जाए, उसके लिए, उसके लिए जो वैल्यू आएगी आपकी 41 टू 45। बेटा ये याद रखना है, ये वैल्यू कभी-कभार पूछ ली जाती हैं, इसलिए हमें इन वैल्यूज को भी याद रखना है। ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि if the angle of repose is 25 to 30, what will be the property, uh, flow properties, excellent, good, fair, passable. तो आपको बिल्कुल याद रखना है, इस चीज को याद रखना है, ठीक है। तो चलिए फिर से आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं कि इसमें पुअर फ्लो के लिए कितना एंगल ऑफ रिपोज होगा, रिपोज ऑफ एंगल होगा पुअर फ्लो के लिए 46 टू 55, वेरी पुअर के लिए 56 टू 65, 65 और वेरी वेरी पुअर के लिए 66 डिग्री से ऊपर होना चाहिए। उस वही हाल हाउसनर रेशियो का होता है। हाउसनर रेशियो जितना कम होगा बेटा, हाउसनर रेशियो जितना कम होगा, हाउसनर रेशियो जितना कम होगा, आपकी, आपकी जो कह सकते हैं कि जो फ्लो प्रॉपर्टी उतनी ही एक्सीलेंट होगी। वैसे ही हाल आपका कार्स इंडेक्स में होता है कि कार्स इंडेक्स की वैल्यू जितनी कम होती है, जो आपका जो आ, कह सकते हैं कि फ्लो प्रॉपर्टी उतनी ही एक्सीलेंट होती है। क्लियर है? तो चलिए, बहुत सारी मेथड है बेटा, यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहे, बहुत सारी मेथड है, fixed funnel and cone method, rotating disc, revolving cylinder method, इस तरीके की बहुत सारी मेथड से हम यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहे। मैंने केवल एक मेथड को यहाँ पर बता दिया क्योंकि इस मेथड का डायग्राम हमारे पास बना हुआ है, इसलिए मैंने उस मेथड को बता दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आने वाला है, वो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिएगा, Which one of the following ingredient improve the flow property of granules? इनमें से कौन सा इंग्रेडिएंट है जो फ्लो प्रॉपर्टी को इंप्रूव कर देता है ग्रेनुल्स की? आपको पता है फ्लो प्रॉपर्टी एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है किसी भी टैबलेट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए या फिर कैप्सूल की फिलिंग के लिए। याद रखिए, कैप्सूल की मैन्युफैक्चरिंग के लिए या कैप्सूल टैबलेट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए और कैप्सूल की फिलिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है। तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए आपके हिसाब से? फटाफट आंसर दीजिए। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, वेरी गुड। सभी लोगों का, ज्यादातर लोगों का आंसर करेक्ट होता दिख रहा है मुझे। बेटा ए ऑप्शन है ग्लाइडेंट, बी ऑप्शन है इमोलिएंट, सी ऑप्शन है डाइलुएंट और डी ऑप्शन है सर्फेक्टेंट। एमपी ड्रग इंस्पेक्टर 2017 का क्वेश्चन है। देखिए इतने सिंपल क्वेश्चन भी आ सकते हैं और मेरे ख्याल से इतने क्वेश्चन आते भी हैं डीआई के एग्जाम में, सिंपल क्वेश्चन ही आते हैं। आप अगर, अगर अच्छे से पढ़ेंगे, थोड़ा सा अगर ध्यान दे के पढ़ेंगे तो इन क्वेश्चंस को आप आराम से कर सकते हैं। तो ग्लाइडेंट इसका आंसर आपके हिसाब से और हमारे हिसाब से भी आंसर क्या है बेटा? ग्लाइडेंट है। तो ग्लाइडेंट क्या होते हैं? ऐसे कंपाउंड होते हैं, ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो फ्लो प्रॉपर्टी को इंप्रूव कर देते हैं। कैसे इंप्रूव कर देते हैं फ्लो प्रॉपर्टी को बेटा? ये क्या करते हैं कि पार्टिकल पार्टिकल के बीच का, ग्रेनुल्स ग्रेनुल्स के बीच के, ग्रेनुल्स ग्रेनुल्स के बीच का जो आपका फ्रिक्शन होता है उसको रिड्यूस कर देते हैं। इस तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर, ये मान लीजिए आपका ग्रेनुल्स है और इसमें हम ग्लाइडेंट ऐड कर देते हैं तो ग्लाइडेंट एक कोट बना लेता है इन ग्रेनुल्स के चारों तरफ। ये, ये कोट जो होता है आपका स्लिपरी कोट क्या होता है? स्लिपनेस प्रोवाइड करता है। किसको प्रोवाइड करता है स्लिपनेस? आपके ग्रेनुल्स को या पाउडर को। स्लिपरी जितना ज्यादा होगा, स्लिपरी जितना ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा क्या होगा, ये और प्रॉपरली फ्लो होगा, क्योंकि फ्रिक्शन रिड्यूस हो जाएगा। अब बी ऑप्शन है इमोलिएंट। इमोलिएंट क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं उनको? Skin softening agent, softening agent बोला जाता है। और डाइलुएंट क्या कहते हैं? डाइलुएंट वो सब्सटेंसेस रहते हैं जो कि क्या करते हैं आपका बल्क को इंक्रीज करने का काम करते हैं। और सर्फेक्टेंट का तो आपको पता है, ऐसे कंपाउंड, ऐसे सब्सटेंसेस जो सरफेस पर एक्ट करते हैं। तो ये डिस्क्रिप्शन आपका लिखा हुआ है, इस डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं ये फ्लो प्रॉपर्टी को बढ़ा देते हैं और बहुत कम कंसंट्रेशन में, एक सर्टेन कंसंट्रेशन में काम करते हैं। और साथ ही साथ ये इनका यदि हम एग्जाम्पल देखें, एग्जाम्पल भी इंपॉर्टेंट रहते हैं। Talc, sodium chloride, magnesium stearate, boric acid and starch. ज्यादातर, ज्यादातर मैं आपको एक पॉइंट और नोट कर लिएगा बेटा, एक पॉइंट और नोट कर लिएगा, ज़्यादातर जो आपके ग्लाइडेंट होते हैं वो किस नेचर के होते हैं? आपके ग्लाइडेंट जो होते हैं आपके हाइड्रोफोबिक नेचर के होते हैं। बहुत कम ग्लाइडेंट ऐसे रहते हैं जो कि हाइड्रोफिलिक नेचर के होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दो क्वेश्चन आपने बाजी मार ली, दो क्वेश्चन बहुत अच्छे से आपने सॉल्व किए। अब तीसरे क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तीसरे क्वेश्चन की तरफ मूव करने से पहले मैं आपको बता दूं, इस जो आपका जो आज क्लास चल रही है इसका जो टेस्ट है वो आपका 100 क्वेश्चन का टेस्ट कल होने वाला है, सुबह रात को 9 बजे से, रात को 9 बजे से और परसों रात माने मतलब 27 दिसंबर 2022 तक इसको आप देख सकते हैं, इस टेस्ट को दे सकते हैं आप। शाम को इवनिंग में 9 पीएम से दूसरे दिन की नाइन पी एम तक, मतलब 26 दिसंबर से 27 दिसंबर तक इस टेस्ट को आप अटेंड कर सकते हैं। मेरे ख्याल से इसमें बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो आज नए जुड़े हैं, तो उनके लिए आप मैं बता दूं कि इस टेस्ट को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। आप बड़ा सिंपल वे है इस टेस्ट को ज्वाइन करने के लिए। आपको सबसे पहले हमारी ऐप जीडीसी ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा, प्ले स्टोर जाकर डाउनलोड करके आप इंस्टॉल कीजिए और उसके बाद बैच पर पहुंचिए। कहाँ पर आइए आप? बैच पर आइए और बैच पर क्लिक का बटन, प्लस का जो बटन है उसको क्लिक करेंगे आपको तो ओपन हो जाएगा आपका टेस्ट। उसमें आपको जीडीसी डीआई करके बैच कोड डालना पड़ेगा और उसके बाद आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। बहुत अच्छा टेस्ट है, इसको अटेंड कीजिए आप और इससे आपका सेल्फ इवोल्यूशन कह सकते हैं कि सेल्फ इवोल्यूशन हम अभी तक कितनी तैयारी कर चुके हैं वो आपको पता चल जाएगा। तो डेट याद रखिए 26 दिसंबर 2022 इवनिंग 9 पीएम से 27 दिसंबर 2022 इवनिंग 9 पीएम तक ये टेस्ट आपके लिए अवेलेबल रहेगा। इसको दीजिएगा, ये आपको मेरी सलाह है, इसको बिल्कुल आप फॉलो कीजिए। डेफिनेटली, डेफिनेटली आपका स्कोर जी DRUG INSPECTOR EXAM में अच्छा हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 3, pre formulation studies involve. Pre formulation studies involve, pre formulation को स्टडी का क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। इंपॉर्टेंट टैग का ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है, मैं आपको बता दूं, आप प्री फार्मुलेशन स्टडी पढ़ के जाइएगा, बहुत सारे क्वेश्चंस आने लगे हैं DRUG INSPECTOR EXAM में। देखिए तमिलनाडु DRUG INSPECTOR EXAM 2019 में पूछा गया क्वेश्चन था, प्री फॉर्मुलेशन स्टडीज इन्वॉल्व। तो बेटा आंसर क्या होना चाहिए बताइए, बताइए आंसर। चलिए ओके, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। सभी ज्ञानी लोग हैं मेरे ख्याल से बैच में, आज जो क्लास पढ़ रहे हैं सभी ज्ञानी लोग हैं, सभी ने अच्छे से पढ़ रखा है, बहुत बढ़िया, अच्छी तैयारी है, बहुत बढ़िया जा रहा है बेटा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड।
तो यहाँ पर आप देखेंगे कि प्री फॉर्मुलेशन स्टडी का मतलब क्या होता है। मैं आपको एक लाइन में इसका मीनिंग बताता हूँ। प्री, प्री मतलब पहले, प्री मतलब क्या बेटा? पहले। प्री मतलब पहले। कौन सा पहले? फॉर्मुलेशन के पहले। फॉर्मुलेशन का मतलब क्या होगा? डोजेस फॉर्म डेवलप करना। फॉर्मुलेशन का मतलब क्या होता है? डोजेस फॉर्म डेवलप करना। तो डोजेस फॉर्म डेवलप करने से पहले का जो इन्वेस्टिगेशन होता है, जो एनालिसिस होती है, जो स्टडीज होती है, उनका एक कंबाइंडली हम क्या बोलते हैं? प्री फॉर्मुलेशन स्टडीज। ठीक है, प्री फॉर्मुलेशन स्टडीज उनको बोलते हैं प्री फॉर्मुलेशन स्टडीज। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऑप्शन देखेंगे development of suitable dosage form, ये आंसर हो सकता है, ये आंसर हो सकता है, मैं नहीं बोल रहा अभी ये आंसर है। दूसरा determination of pharmacological action of drug, ये तो कतई नहीं हो सकता। सी ऑप्शन है डिटर्मिनेशन ऑफ मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को ऑफ ड्रग, ये भी नहीं हो सकता। आप इसको एनालिटिकल मेथड जो आपकी, आपकी, अ, I R और एन एम आर उससे करते हो आप। तीसरा determination of adverse drug reaction, ये भी नहीं हो सकता। तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? Development of a suitable dosage form for a drug. Effective dosage form development करने के लिए आप, इफेक्टिव डोजेस फॉर्म डेवलप करने के लिए आप जो स्टडीज करोगे, आप जो स्टडीज करोगे उन स्टडीज को कंबाइंडली हम बोलते हैं प्री फॉर्मुलेशन स्टडीज। चलिए ये इसका आंसर हो गया। ये जिन लोगों का ए आंसर सही है उनको बधाई है बहुत बहुत, और मेरे ख्याल से किसी का गलत नहीं हुआ है, सभी लोगों का सही है, बहुत अच्छे से जा रहे हैं आप लोग। यहाँ पर एक्सप्लेनेशन पर जाएँगे तो डेफिनेशन है जो मैंने आपको बता दी, investigation of physico chemical properties of drug substances and when combined with the excipient is called the pre formulation study. इसका गोल क्या है? सेफ, एलिगेंट और इफेक्टिव डोजेस फॉर्म डेवलप करना, जिसके साथ ही साथ उसमें क्या हो, एक अच्छी खासी बायो अवेलेबिलिटी हो। दूसरा, आपका कोई डोजेस फॉर्म पहले से एग्जिस्ट है, मान लीजिए आपका पैरासीटामोल की टैबलेट अवेलेबल है, ठीक है, टैबलेट अवेलेबल है, पैरासीटामोल की टैबलेट अवेलेबल है, तो आपने उसका सस्पेंशन बना लेना है, ठीक है, आपको उसका क्या कर लेना है, सस्पेंशन बना लेना है। तो एक, एक गोल ये हो गया। तीसरा, development of all the property of drug, development determination और development of all the properties of drug and the best suitable dosage form for the drug substances, drug molecules. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पर। Question number 4, Assam drug inspector exam 2022 का लेटेस्ट क्वेश्चन है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसको हर किसी से, जितने भी लोग जो यहाँ पर लाइव जुड़े हुए हैं वो सभी के सभी से मैं इसका आंसर चाहूँगा एकदम से और करेक्ट चाहूँगा। Which one of the following test ensure the parental product is completely free from fever inducing agent? Fever inducing agent क्या कहलाते हैं? सबसे पहले तो बेटा ये बताइए, फीवर इंड्यूसिंग एजेंट क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं फीवर इंड्यूसिंग एजेंट? पायरोजन। क्या कहलाते हैं बेटा? पायरोजन। पायरो मतलब टेम्परेचर और जन मतलब प्रोड्यूस करने वाले।
ऐसे सब्सटेंस, ऐसे कंपाउंड जो कि पायरोजन, जो कि पायरोजेनिसिटी रखते हैं, उनको क्या बोलते हैं? पायरोजन। पायरोजेनिसिटी का मतलब क्या होता है कि टेम्परेचर इंड्यूस कराना, हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा देना। तो इसमें से अगर देखें तो आंसर क्या निकल के आ रहा है, ज्यादातर लोग सही आंसर दे रहे हैं, ज्यादातर लोग बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हैं। Correct answer is that pyrogen test. Correct answer क्या है बेटा? Pyrogen test. चलिए एक्सप्लेनेशन पर आते हैं, ठीक है, एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं। तो एक्सप्लेनेशन पे देखेंगे, यहाँ पर पाएँगे कि एक्सप्लेनेशन पे यहाँ पर सारे टेस्ट का हमने दे रखा है कि कौन सा टेस्ट क्या होता है कि पायरोजन टेस्ट। पायरोजन टेस्ट में हम क्या करते हैं, सबसे पहले चीज मैं आपको बता दूँ, एक चीज बता दूँ, जो भी पेरेंटल प्रोडक्ट रहते हैं उनमें दो प्रॉपर्टी, दो प्रॉपर्टी हमें बेसिकली लेके चलनी पड़ती है। एक होती है फ्री फ्रॉम पायरोजन और free from any micro organism, free from pyro, pyrogens या free from any micro organism. तो मतलब मस्ट बी स्टेराइल, मतलब क्या है इसका, must be sterile as well as, as well as free from pyrogen. ये खास प्रॉपर्टी होती है। किसकी प्रॉपर्टी होती है बेटा ये खास प्रॉपर्टी किसकी? स्टेराइल प्रोडक्ट्स की। बिल्कुल याद रखिएगा। देखिए जो, जो आपके पेरेंटल प्रोडक्ट्स रहते हैं वो स्टेराइल प्रोडक्ट कैटेगरी में आते हैं। स्टेराइल प्रोडक्ट कैटेगरी में दो टाइप के प्रोडक्ट आते हैं, एक तो आते हैं आपके ऑप्थेल्मिक और दूसरे आते हैं आपके पेरेंटल प्रोडक्ट। ठीक है, तो पायरोजन टेस्ट जो आपने देखा, पायरोजन टेस्ट हम किस लिए करें? पायरोजेनिसिटी को अश्योर करने के लिए। किसको अश्योर करने के लिए बेटा? पायरोजेनिसिटी को अश्योर करने के लिए हम क्या कर रहे हैं? पायरोजन टेस्ट लगा रहे हैं। पायरोजन होते क्या है, पायरोजन टेस्ट कैसे लगाते हैं, मैं ब्रीफ में आपको बताऊँगा कि तीन टेस्ट करते हैं इसके लिए। एक होता है शाम टेस्ट जिसमें रैबिट यूज करते हैं, दूसरा होता है आपका, आपका लाल टेस्ट, लिम्युलस अमीबोसाइट लाइजेट टेस्ट, और तीसरा टाइप का जो टेस्ट होता है वो टेस्ट होता है आपका मोनोसाइट एक्टिवेशन टेस्ट। इन तीनों टेस्ट को बिल्कुल ध्यान रखिएगा बेटा, क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा टेस्ट है लीकेज टेस्ट, इसमें पैकेजिंग इंटीग्रिटी, आपने देखा होगा आपके एम्प्यूल्स, जो एम्प्यूल्स रहते हैं उनकी पैकेजिंग, पैकेजिंग बहुत महत्वपूर्ण होती है। किसकी? एम्प्यूल की पैकेजिंग बहुत महत्वपूर्ण होती है, इंपॉर्टेंट होती है। हर्मेटिकली सील्ड प्रोडक्ट होते हैं, कौन? एम्प्यूल। तो उसके लिए पैकेजिंग इंटीग्रिटी को पता लगाने के लिए हम क्या करते हैं, लीकर टेस्ट लगाते हैं। लीकर टेस्ट के लिए हम क्या करते हैं, एम्प्यूल को हम, आ, एक डाई के सॉल्यूशन में, कौन सी डाई? मिथाइलिन, आपकी methylene blue 0.5 to 1% methylene blue के सॉल्यूशन में, ठीक है, मिथाइलिन, मिथाइलिन ब्लू के मिथाइलिन ब्लू के सॉल्यूशन में डिप करते हैं और निगेटिव प्रेशर क्रिएट करते हैं। यदि किसी टाइप की कैपिलरी या किसी टाइप का अपर्चर किसमें, आपके, आपके एम्प्यूल में है, तो वो डाई अंदर पेनिट्रेट कर जाएगी। अब क्वेश्चन एक और आ सकता है इसके साथ में, क्वेश्चन आपको बता दूँ कि वाइल्स और बोटल्स के लिए क्या लीकर टेस्ट लगाते हैं? नहीं लगाते बेटा। वाइल्स एंड बोतल के लिए वायल्स एंड बोटल्स के लिए तो क्या लगाते हैं? वायल्स एंड बोतल के लिए लीकर टेस्ट नहीं लगता। इसके लिए क्या लगता है बेटा? Water hammer test and blue spark test लगाते हैं। चलिए next clarity testing. Clarity testing में हम क्या पता लगाते हैं, क्या अश्योर करते हैं कि जो आपका पेरेंटल प्रोडक्ट है free from any particulate matter, particulate matter नहीं होना चाहिए। इसकी लिमिट्स आपको पता ही है, not more than 50 particle per M L, per M L of 10 micron and not more than 5 particle per size of 25 micron. मतलब 50 पार्ट-, पार्टिकल से ऊपर के, 50 पार्टिकल से ऊपर के साइज के कोई पार्टिकल प्रेजेंट नहीं होने चाहिए। 10 माइक्रोन, अ, 10 माइक्रोन साइज के, अ, आपके, अ, जो पार्टिकल्स हैं वो 5 पार्टिकल्स प्रेजेंट होने चाहिए, अ, सॉरी 5 पार्टिकल पच्चीस, अ, 25 माइक्रोग्राम के, अ, माइक्रो, अ, मीटर के प्रेजेंट होने चाहिए, माइक्रो, माइक्रोन के। ठीक है, तो ये वैल्यूज जो आपको मिल जाएँगी डेफिनेटली आपको, ठीक है, तो ये वैल्यूज आप देख सकते हैं वहाँ पर। उसके बाद स्ट-, स्टेरिलिटी टेस्टिंग, तो मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि आपका जो, अ, पेरेंटल प्रोडक्ट्स होते हैं, जो आपके पेरेंटल प्रोडक्ट्स होते हैं वो मस्ट बी स्टेराइल होने चाहिए, तो उसके लिए आप स्टेरिलिटी टेस्टिंग लगाते हैं। उसके लिए इंक्यूबेशन मेथड और मेम्ब्रेन स्टेरिलिटी टेस्टिंग, दो मेथड आप यूज करते हो। तो चलिए अच्छे से आपको समझ में आ गया हो। Next, next question number 5, an additive used to reduce the die wall friction in tablet compression is, Tamil Nadu DI 2012 का क्वेश्चन है, तमिलनाडु डीआई 2012 का क्वेश्चन है। इसको हम देखते हैं आंसर क्या होना चाहिए आपके हिसाब से। A glidant, B lubricant, C anti adherent और डी डाइलुएंट। डाइवल फ्रिक्शन, देखिए लुब्रिकेंट जो होते हैं वो तीन तरह के होते हैं, एक होता है ग्लाइडेंट जो मैं आपको बता चुका हूं, दूसरी होते हैं लुब्रिकेंट और तीसरे होते हैं एंटी एडहेरेंट। ठीक है, तीनों तरह के मैंने आपको बता दी। ग्लाइडेंट क्या करते हैं, फ्लो प्रॉपर्टी को बढ़ाते हैं। ग्लाइडेंट क्या करते हैं, फ्लो प्रॉपर्टी को इंक्रीज कर देते हैं, मतलब पार्टिकल पार्टिकल को फ्रिक्शन को रिड्यूस करते हैं, पार्टिकल पार्टिकल फ्रिक्शन को रिड्यूस करेंगे बेटा, पार्टिकल पार्टिकल फ्रिक्शन को क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे। एंटी एडहेरेंट क्या करते हैं, एडेसिवनेस को रिड्यूस करते हैं। किसको रिड्यूस करते हैं, एडेसिवनेस को। आपका टैबलेट में अगर थोड़ा बहुत मॉइस्चर है, कंप्रेस टैबलेट में थोड़ा बहुत मॉइस्चर है, तो हो सकता है कि आपकी टैबलेट डाई वाल के ऊपर अडेयर हो जाए, डाई पंच फेसेस के ऊपर अडेयर हो जाए, स्टिकिंग और पिकिंग जैसी प्रॉब्लम आ सकती है। उस स्टिकिंग और पिकिंग की जैसी प्रॉब्लम को मिनिमाइज करने के लिए हम क्या ऐड करते हैं बेटा, उसमें एंटी एडहेरेंट ऐड करते हैं। अब डाइलुएंट आपको पता है, diluent are those substances which increase the bulk of the dosage form, bulk of the tablet. अब आते हैं हमारा जो आंसर आप दे रहे हो लुब्रिकेंट। लुब्रिकेंट क्या होते हैं, वह सब्सटेंस रहते हैं, वह कंपाउंड रहते हैं जो कि डाई में जो आपकी डाई है, ये डाई में जो कंप्रेशन प्रोसेस होती है, डाई में आपकी डाई वॉल और टैबलेटिंग मास, टैबलेटिंग मटेरियल के बीच में, ठीक है, टैबलेटिंग मटेरियल के बीच में फ्रिक्शन को रिड्यूस करने का काम करती है। इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, इनको तीनों में डिफरेंस पता होना चाहिए। Glide and particle particle friction को रिड्यूस करता है, लुब्रिकेंट डाई वाल और पार्टिकल के फ्रिक्शन को रिड्यूस करता है, एंटी एडरेंट जो होते हैं आपके स्टिकिंग से और पिकिंग से प्रिवेंट करते हैं। ये तीनों में डिफरेंस हमें पता होना चाहिए, याद रखिएगा इस चीज को। मेरे ख्याल से आप लोगों को मेरी बात समझ में आ गई। डाइलुएंट नहीं होगा बेटा, डाइलुएंट तो बल्क इंक्रीज करने का काम करता है। जब डोज साइज कम होता है किसका, ड्रग का, तो उस समय बल्क को बढ़ाने का काम करता है कौन, डाइलुएंट। यस, बहुत ही बढ़िया। तो मैंने एक्सप्लेनेशन भी दे दी आपको, डेफिनेशन भी बता दी सभी की, अब इसकी जरूरत नहीं है। अब आगे बढ़ जाते हैं हम। Next, Himachal Pradesh drug inspector 2021, identify the capsules, capsule of smallest size. बताइए आंसर फटाफट, <coughs> स्मॉलेस्ट साइज का कैप्सूल। चलिए बताइए आंसर, बताइए आंसर बताइए। सबसे छोटा कैप्सूल, सबसे छोटा कैप्सूल, जितना नंबर बड़ा उतना कैप्सूल छोटा, जितना नंबर बड़ा उतना कैप्सूल छोटा। तो यहाँ पर देखिए नंबर सबसे बड़ा कौन है, 5, तो ये स्मॉलेस्ट कैप्सूल है। तो ऑब्वियस सी बात है जितना नंबर छोटा उतना ही बड़ा कैप्सूल। तो इसमें सबसे बड़ा बिगर साइज का जो होगा capsule triple zero, bigger capsule, ये सबसे बड़ा। तो चलिए आंसर क्या होगा, आंसर क्या होगा, आंसर is that, answer क्या है, ऑप्शन ए। चलिए ये आपके सामने टेबल है, इसमें क्लियर दिया हुआ है कि कौन-कौन से कैप्सूल्स का डेफिनेट वॉल्यूम क्या होता है। ट्रिपल जीरो का 1.35, डबल जीरो का 0.95, जीरो का 0.75, वन का 0.55। वन का याद रख लीजिएगा, वन का बहुत बार पूछा जाता है, वन का बहुत बार पूछा जाता है, तो वन का आप बिल्कुल याद रखिएगा। वन का जो, अ, जो आंसर है, वन का जो आंसर, वन का जो वॉल्यूम है वो है आपका 0.55 एम एल। ये बिल्कुल याद रखिएगा, उससे बहुत सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे। दो चार वैल्यू आपको याद रखनी है, उसके बाद आपका काम हो जाएगा। उसके बाद 2 का 0.4, 3 का 0.3, ये याद रख सकते हैं आप, 3 का 0.3, 4 का 0.25, 5 का 0.15। तो यहां पर आप देखेंगे कि जैसे जैसे नंबर बढ़ता चला जा रहा है वॉल्यूम डिक्रीज होता चला जा रहा है। ट्रिपल जीरो में वॉल्यूम सबसे ज्यादा है, ठीक है, अभी सबसे ज्यादा है, और यहां पर नंबर 5 पर देखेंगे आप वॉल्यूम सबसे कम है, तो ये याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है उसकी तरफ मूव करते हैं कि क्या है, क्या है उसका answer. Separation of tablet into two or more distinct layer, two or more distinct layer, separation of tablet in two or more distinct layer. एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, असम डीआई 2022 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसलिए ये आंसर, ये क्वेश्चन बड़ा महत्वपूर्ण बनता है, इंपॉर्टेंट बनता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको सभी को इसका आंसर करना है और करेक्ट आंसर करना है। मुझे पता है बहुत से लोग कंफ्यूज होंगे कैपिंग और लेमिनेशन में, मुझे पता है बहुत से लोग कंफ्यूज होंगे कैपिंग और लेमिनेशन में। क्यों? क्योंकि दोनों को साथ में पढ़ते हो, लेकिन मैं आज आपको डिफरेंस बताने वाला हूं दोनों में कि कैपिंग और लेमिनेशन में डिफरेंस क्या होता है। चलिए मैं आपको बता दूं, कैपिंग का मतलब होता है पार्शियल और कंप्लीट सेपरेशन ऑफ, कैपिंग का मतलब होता है पार्शियल और complete separation of bottom and crown of tablet, crown of tablet, this is called the capping. Cap जैसा बन जाता है, कैपिंग में क्या बन जाता है बेटा? कैप जैसा बनता है, ठीक है। तो इसमें दो लेयर कंप्लीट भी हो सकती है और पार्शियल भी हो सकती है। पार्शियल का मतलब एकदम से कंप्लीट सेपरेशन नहीं है, और, अ, कैपिंग में कैप जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है। ये अगर टैबलेट को देखें हम इस तरीके से सेपरेशन होता है, ये मान लीजिए टैबलेट है आपकी और यहाँ पर जो सेपरेशन हो रहा है इस तरीके से, और हो सकता है ऐसे भी सेपरेशन हो जाए, ये आपकी टैबलेट है और इस तरीके का सेपरेशन हो गया आपका ये, तो इसको बोलते हैं अनइक्वल सेपरेशन एक तरीके से। और लेमिनेशन में क्या होता है, टू और more distinct layer. Lamina, lamina का मतलब होता है बेटा लेयर, लेमिना का मतलब होता है लेयर, लेयर के फॉर्म में बट जाना, कितना, दो या दो से ज्यादा लेयर के फॉर्म में बट जाना, ये क्या कहलाता है आपका लेमिनेशन। तो करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? मॉटलिंग नहीं होगा आंसर, मॉटलिंग इज द, क्या होता है मॉटलिंग? मॉटलिंग बताइए, मॉटलिंग बताइए, मॉटलिंग क्या होगा? मॉटलिंग का मतलब क्या होता है? Unequal distribution of colour is called the mottling. और air entrapment is the problem नहीं है, एयर इंट्रैपमेंट कैपिंग और लेमिनेशन का कॉज है। क्या है बेटा? कैपिंग और लेमिनेशन का कॉज है। कौन? एयर इंट्रैपमेंट, याद रखिएगा इसको। Air entrapment is the cause of the capping and lamination. तो ये पूरे ऑप्शन आपको मैंने क्लियर करा दिए हैं, पूरे ऑप्शन आपको क्लियर करा दिए हैं, और पूरे ऑप्शन आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहां पर इसके हिसाब से जो आंसर बनता है हमारा आंसर क्या बनता है, सी।
आंसर क्या बनता है बेटा? हमारा आंसर सी बनता है। इसको याद रखिएगा, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैपिंग और लेमिनेशन में बड़ा कंफ्यूजन होता है, मैंने सारा कंफ्यूजन आपका क्लियर कर दिया है। तो चलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कैपिंग लेमिनेशन मॉटलिंग के बारे में। तो unequal distribution of colour of tablet is called the mottling, lamination separation of tablet into two और more distinct layer, capping partial और कंप्लीट सेपरेशन ऑफ टॉप और क्राउन ऑफ टैबलेट, कॉजेज एयर का इंटरप्टमेंट और लुब्रिकेंट की, अ, अ, डेफिशिएंसी, ये सब कुछ हो सकते हैं। रेमेडी भी उसको आप करके क्लियर कर सकते हो। आप उनको एयर को इंटरप्टमेंट को हटाने के लिए आप क्या कर सकते हो, प्री कंप्रेशन कर सकते हो। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, आने के चांसेस हैं। चलिए next, the temperature condition for storage of drug product under, under cold temperature, cooled cold, बताइए आंसर क्या होना चाहिए आंसर। हरियाणा डीआई का क्वेश्चन है, किसका? हरियाणा डीआई 2019 का क्वेश्चन है। इसको अच्छे से करिएगा, बहुत अच्छा पेपर आया था हरियाणा डीआई का, बहुत बेस्ट, बेस्ट पेपर था। अभी तक के पेपर जितने भी देखे उनमें अच्छा पेपर आए थे 2019 के। हरियाणा डीआई और आपका यूपीएससी DRUG INSPECTOR, इन दोनों के बहुत अच्छे पेपर आए थे। चलिए सभी से आंसर चाहूँगा इसका, सभी से आंसर चाहूँगा इसका। करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा, बताइए फटाफट फटाफट। बहुत बढ़िया, कोल्ड, कूल या कोल्ड, देख, देखिए दोनों चीजें अलग-अलग हैं, कूल अलग होता है, कोल्ड अलग होता है। चलिए आंसर पर आते हैं। आंसर है A, temperature between 2 to 8 degree centigrade is called the cold temperature, cold temperature. Temperature between 8 to 25 degree centigrade, this is called the cool temperature. ठीक है, 8 to 25 cool temperature, cold 2 to 8, room temperature 20 to 25, warm 30 to 40, freezing temperature. Freezing temperature क्या होना चाहिए बेटा? माइनस फाइव से माइनस ट्वेंटी के बीच। चलिए बहुत बढ़िया, अच्छे से आंसर किया आप लोगों ने। ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, इसलिए हमें अच्छे से इसको करना है। चलिए next question, the uneven distribution of the colour on the surface of tablet is known as. Himachal Pradesh DI का क्वेश्चन है ये, हिमाचल प्रदेश डीआई का क्वेश्चन है। देखिएगा इस क्वेश्चन को अच्छे से करिएगा, आंसर करिएगा इसका फटाफट। 2021 लेटेस्ट क्वेश्चन है और मैंने आपको इसका आंसर इससे पहले से पहले वाले क्वेश्चन में इसका आंसर कर दिया था। गलत नहीं होना चाहिए बेटा, सभी का, सभी का आंसर सही होना चाहिए। मॉटलिंग बेटा मैं आपको बता दूँ, मॉटलिंग जो क्वेश्चन है आपको ये कम से कम 20 बार क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कम से कम एग्जाम्स में 20 टाइम्स आया है, चाहे वो फार्मासिस्ट का एग्जाम हो, चाहे वो डीआई का एग्जाम हो, चाहे वो आपका नाइपर का एग्जाम हो, चाहे आपका DRUG INSPECTOR का एग्जाम हो, ये मॉटलिंग जो क्वेश्चन है बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Unequal distribution of colour on the surface of tablet is called the mottling. Picking, picking मैंने आपको बता दिया, जब tablet punch faces, tablet, tablet को जो पंच करने वाले जो पंच, पंचिंग मशीन रहती है आपकी, उसमें पंचेस रहते हैं। पंच फेसेस के ऊपर जब टैबलेटिंग मास, टैबलेटिंग मटेरियल अडहेयर हो जाता है तो उसको हम पिकिंग बोलते हैं। लेमिनेशन अभी मैंने आपको बताया था। चिपिंग मतलब क्या होता है कि डेंटेड, जो आपका डेंट्स, जो आपकी टैबलेट होती है उसकी एजेस का टूट जाना स्मॉल स्मॉल पार्ट्स में, उसको चिप्स के फॉर्म में, उसको बोलते हैं चिप्स। इस प्रॉब्लम को बोलते हैं चिपिंग। और हमारा आंसर क्या है? हमारा आंसर क्या है? मॉटलिंग। चलिए मॉटलिंग आपने देख लिया, unequal distribution of colour. Cause आपको पता है कि कलरिंग सॉल्यूशन इसमें आपका जो प्रॉपर जो कलरिंग सॉल्यूशन आपने ऐड किया है टैबलेट को कलर करने के लिए, वो प्रॉपरली मिक्स नहीं हो पाया। कलरेंट का कलर और एक्सीपेंट का कलर डिफरेंट है, तो ये भी कॉज हो सकता है। और याद रखना जो कॉज होता है वही उसका रेमेडी होता है। चलिए next, identify the propellant used in the topical aerosol. Topical aerosol में कौन से प्रोपालेंट यूज किए जाते हैं? कौन से प्रोपालेंट यूज किए जाते हैं टॉपिकल एरोसॉल्स में? तो एरोसॉल सबसे पहले क्या होता है? प्रेशराइज्ड पैकेज सिस्टम होता है। इसमें जो प्रेशर जो क्रिएट होता है, जो प्रेशर जो क्रिएट होता है वो कैसे क्रिएट होता है? प्रोपालेंट से। तो की एलिमेंट है, की कंपोनेंट है कौन? आपका प्रोपालेंट, किसी भी एरोसॉल फॉर्मुलेशन के लिए। तो यहाँ पर आप क्वेश्चन को देख रहे हैं, तो यहाँ पर propane, option A propane, option B butane, option C isobutane और option D all of the above. चलिए कहां पर जाएंगे आप, कौन से ऑप्शन पर जाएंगे? ज्यादातर, ज्यादातर लोग, ज्यादातर लोग किस पर जा रहे हैं? ऑल ऑफ the above पर जा रहे हैं। किस, किस पर जा रहे हैं बेटा? ऑल ऑफ the above पर। तो करेक्ट आंसर भी मैं भी ऑडियंस के साथ जाना चाहूंगा। ऑडियंस जनता जनार्दन हमेशा सही होती है। Correct answer D Delhi, all of the above. ठीक है, क्या है answer? All of the above. चलिए बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, सभी को बधाइयां जिनका क्वेश्चन ये करेक्ट है। चलिए थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन पर आते हैं। प्रोपेलेंट क्या होता है, मैंने जो आपको बता दिया कि प्रेशर प्रोड्यूस करने का काम कौन करता है? प्रोपेलेंट करता है। जो प्रेशर प्रोड्यूस होता है आपके किसमें? एरोसॉल में, जिससे आपका प्रोडक्ट डिस्चार्ज होता है, उसको बोलते हैं हम प्रोपेलेंट। प्रोपेलेंट दो, प्रोपेलेंट जो होते हैं वो बेसिकली दो टाइप के होते हैं। कितने टाइप के? दो टाइप के, लिक्विड, लिक्विड गैसेस और कंप्रेस गैसेस। आपको पता है कि गैसेस को लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं, कैसे? टेम्परेचर लो करके या फिर प्रेशर अप्लाई करके। क्या करके? टेम्परेचर लो करके या फिर प्रेशर अप्लाई करके, तो ये लिक्विड फॉर्म में तब्दील हो जाती है, लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये आप यहाँ पर देखेंगे आपका जो, जो प्रोपेलेंट है वो दो तरह की गैसेस रहती हैं, लिक्विड गैसेस और कंप्रेस्ड गैसेस। इसको याद रख लीजिएगा बेटा, इंपॉर्टेंट है ये। ये आपका जो क्लासिफिकेशन है प्रोपेलेंट का बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें एक तीसरी कैटेगरी और होती है, तीसरी कैटेगरी का तीसरा एग्जाम्पल कौन सा? Dimethyl ether. अब यहाँ पर देखते हैं लिक्विड गैसेस कौन कौन सी होती हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और हाइड्रोकार्बन।
क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्या होते हैं? हाइड्रोकार्बन में क्लोरीन और फ्लोरीन जुड़ जाए तो उसको क्लोरोफ्लोरोकार्बन बोलते हैं। हाइड्रोकार्बन आपके प्रोपेन, ब्यूटेन, ये सब हाइड्रोकार्बन कैटेगरी में आते हैं। दूसरा, कंप्रेस गैसेस में दो तरह की होती हैं, एक तो सॉल्युबल गैसेस और दूसरी non soluble gases. Non soluble gases में आपकी आती हैं कंप्रेस्ड एयर, नाइट्रोजन, और सॉल्युबल गैसेस में आती है आपकी CO2। तो यहाँ पर देखिए ओरल एंड इनहेलेशन पर्पज के लिए आप कौन सा प्रोपेलेंट यूज करिए, महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिएगा इस टेबल को। फ्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन जैसे कि trichloro, trichloro monofluoro ethane, methane, dichloro difluoro methane, dichloro tetrafluoro ethane, ये आपके फ्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन के एग्जाम्पल हैं ओरल और इनहेलेशन के लिए। <coughs> याद रखना फ्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन यूज किए जाते हैं। किसके लिए फ्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन, किसमें आ, किसके लिए यूज किए जाते हैं हम? ओरल और इनहेलेशन के लिए। टॉपिकल के लिए हाइड्रोकार्बन, इस कैटेगरी को, ये वाली कैटेगरी जो आपको दिख रही है, ये, ये कैटेगरी और ये कंप्रेस्ड गैस कैटेगरी, ये दोनों यूज करते हैं। तो ये याद रखिएगा आप, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओरल और इनहेलेशन के लिए, ओरल और इनहेलेशन के लिए क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और इसके अलावा जो बचता है वो टॉपिकल पर्पज के लिए यूज करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। हिमाचल प्रदेश ड्रग इंस्पेक्टर 2022 का, अ, ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी का क्वेश्चन है। The commonly used combination of preservative for ophthalmic use is. चलिए बताइए, बताइए इसका आंसर। ज्यादातर लोग मिथाइल पैरा प्रोपाइल पैराबेन को आंसर कर रहे हैं, लेकिन ये मिथाइल और प्रोपाइल पैराबेन कॉमनली यूज्ड होता है। मैं आपको बता दूँ कॉमनली यूज होता है। और पैराबेन्स क्या होते हैं? पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड के एस्टर्स होते हैं ज्यादातर बोल, लेकिन ये आंसर नहीं है। आप याद रखना, सोते समय, सोते समय भी आप लोग याद रखेंगे इस चीज को, जागते समय तो याद रखेंगे कि ऑप्थेल्मिक के लिए बीकेसी यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? BKC, benzyl conium chloride. Ophthalmic के लिए क्या यूज किया जाता है बेटा? Benzyl, benzyl conium chloride use करते हैं, और उसके साथ में ईडीटीए का भी यूज किया जाता है। किसके लिए? ईडीटीए का। तो इसका आंसर को आप लोग बिल्कुल याद रखिए, बिल्कुल रट लीजिए कि ऑप्थेल्मिक के लिए जो हमारी प्राइमरी चॉइस रहेगी वो कौन सी रहेगी आपकी? बेंजाइल क्लोनियम, बेंजाइल कोनियम क्लोराइड। और जो हमारी सेकेंडरी चॉइस रहेगी, जो सेकेंडरी चॉइस है हमारी, वो रहेगी आपकी मर्क्यूरियल्स, पीएमए एंड पीएमएन। चलिए सबसे पहले तो आंसर, करेक्ट आंसर पर चलते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या है? बेंजाइल कोनियम क्लोराइड। करेक्ट आंसर क्या है बेटा? बेंजाइल कोनियम क्लोराइड। और यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं, इसके डिस्क्रिप्शन पर। Cationic anti microbial agent for ophthalmic use, ये आपका बेंजालकोनियम क्लोराइड जो रहता है कॉम्बिनेशन किसके साथ में, डाई सोडियम एडीटीए के साथ कॉम्बिनेशन में यूज होता है। 0.01 से 0.1% के कंसंट्रेशन में इसको यूज करते हैं। यहाँ पर ईडीटीए का रोल क्या होता है समझने वाली बात है कि सूडोमोनास ओरिजिनोसा जो रहता है आपका वो बेंजालकोनियम क्लोराइड से ज्यादा इफेक्ट, उसके ऊपर अफेक्ट नहीं कर पाता है, अपना इफेक्ट शो नहीं कर पाता। कौन? आपका बेंजालकोनियम क्लोराइड। तो उसके इफेक्ट को एनहांस करने के लिए आप उसमें ईडीटीए ऐड करते हो कि सूडोमोनास ओरिजिनोसा जो आपका माइक्रोफ्लोरा है वो भी इससे सप्रेस हो जाए। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Which one of the following type of the glass container should be used for packaging of human blood and blood component. ये भी क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ग्लास के क्लासिफिकेशन से, ग्लास की एप्लीकेशन से आ, ये आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन कहीं ना कहीं इससे आएगा। हरियाणा डीआई 2019 का क्वेश्चन है, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, शायद आप लोगों ने पढ़ा होगा। सबसे पहले हम बात कर लें कि ग्लास कौन कौन से, कितने टाइप के ग्लास होते हैं। चार टाइप के ग्लास होते हैं, फोर टाइप के ग्लास होते हैं। Glass one, type two, type three, type four, चार टाइप के ग्लास होते हैं। टाइप वन होता है highly resistance borosilicate glass, type two treated soda lime glass, type three, type three जो होता है सोडा लाइम ग्लास होता है, और type four non parenteral glass, parenteral में इसको यूज नहीं करते, हटा दिया गया है पेरेंटल यूज के लिए। चलिए सबसे पहले तो करेक्ट आंसर पर जाते हैं। करेक्ट आंसर क्या है? टाइप टू। करेक्ट आंसर क्या है बेटा? टाइप टू। याद रखिएगा कौन सा करेक्ट आंसर क्या है? टाइप टू। ह्यूमन ब्लड और ब्लड कंपोनेंट की पैकेजिंग के लिए टाइप टू ग्लास का यूज करते हैं, मतलब आपका treated soda lime use glass use किया जाता है। ये टेबल जो आप लोगों ने पढ़ी होगी, देखी होगी, ये टेबल कई बार आपकी बुक्स में मिल जाएगी, आपके नोट्स में मिल जाएगी। इस टेबल में सभी का सभी एकदम क्लियर से सब चीज का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि टाइप वन क्या होता है, टाइप टू क्या होता है, टाइप थ्री क्या होता है और टाइप फोर क्या होता है। दूसरी खास बात, किसके लिए टेस्ट कौन कौन से करते हैं हम, कौन कौन से टेस्ट करते हैं हम। टाइप वन को ट्रीट, टाइप वन को टेस्ट करने के लिए आप कौन सा टेस्ट लगाते हैं, तो <coughs> 134 के लिए पीजी टेस्ट लगाओगे आप। One three four, one three four, एक सौ चौंतीस के लिए आप क्या लगाओगे बेटा, पीजी टेस्ट लगाओगे। पीजी टेस्ट, पीजी टेस्ट मतलब पाउडर ग्लास टेस्ट। और टाइप टू के लिए ओनली वाटर अटैक टेस्ट। इस ये टाइप टू के लिए सबसे डिफरेंट टेस्ट होता है, सबसे डिफरेंट टेस्ट होता है टाइप टू के लिए। और टाइप टू जो आपका डिफरेंट टेस्ट है उसी में ब्लड कंपोनेंट और ब्लड प्रिपरेशन को आप स्टोर करके रखते हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। न्यू टाइपिंग नहीं हुई है बेटा, ये टाइपिंग नहीं हुई, इसको फोकस किया है, इसको हाईलाइट किया गया है।
एक सौ चौंतीस, वन थ्री फोर के लिए पीजी और टू के लिए वाटर अटैक टेस्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, which one of the one of these is an example of opacifier. Opacifier सबसे पहला, सबसे पहली महत्वपूर्ण चीज कि ओपेसिफायर होते क्या है। सबसे महत्वपूर्ण चीज सबसे पहले कि ओपेसिफायर होते क्या है। करेक्ट आंसर, सबसे पहली चीज करेक्ट आंसर क्या है, ए। फिर मैं बात करता हूं ओपेसिफायर क्या होते हैं, ये क्यों यूज करते हैं हम। ये आपकी कॉस्मेटिक प्रिपरेशन में, ये आपकी टैबलेट कोटिंग में, ये आपकी कैप्सूल सेल की मैन्युफैक्चरिंग में, सब जगह यूज किए जाते हैं। To conceal the effect of light, light के इफेक्ट को कंसील करते हैं, लाइट को ब्लॉक करने का काम करते हैं, ओपेसिटी प्रोवाइड करते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, ओपेसिफायर बोलते हैं। <coughs> देखिए ये एक्सप्लेनेशन में आपने देखा हो कई बार, ये टेबल देखी होगी आप लोगों ने, मेरे ख्याल से जीडीसी के जो, आ, जो सब्सक्राइब्ड स्टूडेंट हैं, बोनाफाइड स्टूडेंट हैं जीडीसी के, उन्होंने ये टेबल कई बार देखी होगी और कई बार पढ़ी होगा इसको, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे फिल्म फॉर्मर जो होता है कैप्सूल सेल के लिए आप जिलेटिन यूज करते हो, कलरेंट आप कोई सा भी इरिथ्रोसिन, इंडिगो कार्माइन यूज कर सकते हो। इसके अलावा ओपेसिफाइंग एजेंट के लिए मेनली टाइटेनियम डाइऑक्साइड, इसके अलावा भी आपको पता नहीं होगा, मैं आपको बता देता हूँ, iron oxide, black red and yellow iron oxide आप यूज कर सकते हो। प्रिजर्वेटिव यूज करते हैं हम आपके माइक्रोबियल ग्रोथ को रिड्यूस करने के लिए, और जिलेटिन शेल को, जिलेटिन शेल को सॉफ्टनेस प्रोवाइड करने के लिए आप प्लास्टिसाइजर यूज करते हो। क्लियर? चलिए तो जल्दी से फटाफट सब्सक्रिप्शन लीजिए जीडीसी का, और इस तरीके से क्लास का भी आप जो पेड क्लास है उसका भी आप एंजॉय ले सकते हैं, आप सीख सकते हैं और भी ज़्यादा कुछ चीज़ें सीख सकते हैं। चलिए next question, question number 14, which one of the following is the commonly used bulking agent in the formulation of freeze dried low dosing drug product? ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है। Which one of the following is the commonly used, commonly used bulking agent in the formulation of freeze dried low dosing drug product?
हाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, वेरी गुड, फटाफट फटाफट आंसर आ रहा है। तो क्वेश्चन का इंपॉर्टेंस देखते हुए लग रहा है कि क्वेश्चन का आंसर भी उतनी स्पीड से आ रहे हैं। सबसे पहले फ्रीज ड्राइड क्या होती है, freeze drying process, lyophilization process, या इसको जेल्सिकेशन प्रोसेस नाम देते हैं। क्या बोलते हैं? फ्रीज ड्राइंग प्रोसेस या जेल्सिकेशन प्रोसेस के इसको नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है, पहले पहली चीज। और ये हम क्यों ऐड करते हैं, क्या इनका एडवांटेज है? आपकी जो प्रिपरेशन है इसको आप लाइफलाइज करोगे, प्रिपरेशन को आप लाइफलाइज करोगे तो उस दौरान क्या होता है कि लाइफलाइजेशन के दौरान लो टेम्परेचर पर आपकी जो ड्रग प्रोडक्ट है वो खराब हो सकता है। उसको डिफेंड करने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमें ये बल्किंग एजेंट और स्टेबलाइजर ऐड करने पड़ते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या है आपने? मैनिटॉल। चलिए यहाँ पर देखिए तीन तरह के सब्सटेंस इसमें ऐड किए जाते हैं फ्रीज ड्राइंग के दौरान, bulking agent, buffers as well as stabiliser. तो बल्किंग एजेंट क्या करते हैं, ये provide bulk to the formula specially when the concentration product to freeze dry is very low. मान लीजिए आप फ्रीज ड्राइंग प्रोसेस कर रहे हो और आपकी फॉर्मुलेशन का बल्क कम है, तो उसको बल्क बढ़ाने के लिए आप क्या यूज करोगे, आप बल्किंग एजेंट यूज करोगे। जैसे कि आप कैप्सूल टैबलेट में यूज करते हो hydroxyethyl starch, trehalose, mannitol, lactose and glycine. Buffer pH को एडजस्ट करने के लिए ताकि ड्रग की स्टेबिलिटी गड़बड़ाए नहीं, ड्रग का ड्रग की, जो आपकी स्टेबिलिटी और सॉल्युबिलिटी दोनों मेंटेन रहे। फॉस्फेट, ट्रिस एचसीएल, सिट्रेट और बाई, बाइसल्फाइट, हिस्टिडिन इसमें आप यूज करते हो एज अ बफर। स्टेबलाइजर में यदि हम आए, स्टेबलाइजर जो है ये मेनली काम करते हैं प्रोटेक्ट दी ड्रग, ड्रग को प्रोटेक्ट करते हैं फ्रीज ड्राइंग के दौरान। जो ड्राइंग स्ट्रेस फील करेगा फ्रीज ड्राइंग के दौरान, उस ड्राइंग स्ट्रेस को रिमूव आउट करने के लिए, रिमूव करने के लिए आप क्या यूज करोगे, स्टेबलाइजर। हालाँकि इनको कंबाइंडली हम क्या बोल देते हैं, कंबाइंडली क्या बोल देते हैं कि लाइव प्रोटेक्टिव और क्रायो प्रोटेक्टिव सब्सटेंसेस, कंबाइंडली बोल देते हैं इनको। चलिए नेक्स्ट, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन कई बार आप लोगों ने पढ़ा होगा, देखा होगा। Plating of punch faces is done by, plating of punch faces is done by, punch faces की प्लेटिंग, प्लेटिंग जो करो किस, किस आप मेटल से करेंगे आप? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। A chromium, B zinc, C iron, D none of the above. बहुत बार कुछ पूछा जा चुका क्वेश्चन है, अकेला असम डीआई 2022 में नहीं, इसके पहले भी बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। एक दो बार तो आपका GPAT में भी पूछ लिया गया है। तो इसका आंसर क्या है, करेक्ट आंसर क्या है बेटा, क्रोमियम। क्रोमियम से करते हैं, क्रोमियम से करते हैं।
और पिकिंग जैसी प्रॉब्लम से इसकी जो कोट, कोटिंग हम क्या कर देते हैं, जो पंचेज रहते हैं, देखिए आपकी टैबलेट मशीन का दो इंपॉर्टेंट पार्ट रहते हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट पार्ट रहते हैं, डाई और पंचेज। तो पंचेस को स्मूथ बनाने के लिए आप उसमें क्रोमियम की <coughs> कोटिंग करते हो, जिसके कारण क्या होता है कि इस पिकिंग जैसी प्रॉब्लम नहीं होती। ठीक है, स्मूथ और नॉन एडरेंट फेसेस बनाने का काम करता है कौन, आपका कौन करता है काम, आपका क्रोमियम। मतलब आपका, आपका जो पंचेस हैं वो एकदम से कैसे हो जाएँगे बेटा, स्मूथ हो जाएँगे, सॉफ्ट नहीं, स्मूथनेस प्रोवाइड कर देते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Which one of the following drying method is commonly used in the pharma industry for the drying of soft shell capsule? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, ड्रग इंस्पेक्टर में के साथ साथ में GPAT के एग्जाम्स और दूसरे एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है। चलिए बहुत बढ़िया, आंसर करेंगे बेटा। पूछा क्या गया है, dry common use pharma for drying of soft shell capsule, soft gelatin capsule के लिए। Soft gelatin capsule so easy नहीं है बेटा, गलत कर रहे हो आंसर। सॉफ्ट जिलेटिन के लिए क्या यूज करोगे बेटा? बिल्कुल कोई नहीं जा रहा सही ऑप्शन पर, सही ऑप्शन पर कोई नहीं जा रहा। क्या करते हैं बेटा, सॉफ्ट सेल की फ्लूडाइज्ड बेड ड्राइंग कर देंगे तो स्टिक नहीं हो जाएगा, ये स्टिक नहीं हो जाएगा। इसके लिए बेस्ट क्या करोगे आप, वाटर को रिमूव करने के लिए आप बेस्ट, बेस्ट क्या सॉल्यूशन क्या है वाटर को रिमूव करने के लिए, जिससे आपकी कैप्सूल की जो शेल की जो इंटीग्रिटी खराब भी ना हो। क्या होगा, वैक्यूम ड्राइंग की जाती है। कैप्सूल के लिए अगर क्वेश्चन आता है तो ट्रक ड्राइंग लगा दीजिए, फ्लूइड बेड ड्राइंग लगा दीजिए, लेकिन, लेकिन यदि सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल सेल के बारे में बात करें तो उसकी ड्राइंग के लिए हमेशा याद रखना वैक्यूम ड्राइंग की जाती है। अब कह रहे थे सो इजी क्वेश्चन है, कुछ बच्चे कह रहे थे सो इजी क्वेश्चन है, अब समझ लीजिए कितना इजी है। कर दी ना गड़बड़, सिंप-, कुछ सिंपल सा क्वेश्चन गलत कर लिया। इन्हीं silly mistakes, over confident question ढंग से नहीं पढ़ने के कारण हमारे क्वेश्चंस गलत होते हैं। नॉलेज है आपको, सब कुछ आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Which one of the following statement is not correct for an ideal suppository base? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैंने बताया था आपको सेंट्रल ड्रग इंस्पेक्टर एग्जाम का बहुत अच्छा पेपर आया था, उसमें पूछा गया क्वेश्चन, बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे थे। हम्म, बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छे, वेरी गुड। क्या होना चाहिए इसका आंसर?
बताइए आंसर। चलिए आंसर बहुत स्लो स्लो आ रहे हैं, लगता है आपस में चिट चैट चल रहा है, आपस में ही बातें करने में लगे हुए हैं। आप यहाँ पर फोकस कीजिए, आप यहाँ पर फोकस कीजिए बेटा। क्वेश्चन ये आपका डीआई एग्जाम में आ गया या GPAT एग्जाम में आ गया तो आपका काम बना देगा। ये आपको याद रखने हैं, जब भी आप सब, सपोजिटरी बेस पढ़ेंगे तो उसमें ये प्रॉपर्टीज को आपको याद रखनी पड़ेगी। Acid value below 0.2, acid value should be below 0.2, saponification range from 200 to 200 to 245, iodine value is less than 5। ये तीनों के तीनों सही हैं, ये तीनों के तीनों सही हैं। अब ये है solid fat index, S F I curve, broad, broad नहीं होना चाहिए, इस टाइप का शार्प होना चाहिए। कैसा होना चाहिए बेटा? शार्प होना चाहिए, not broad. तो करेक्ट आंसर ये आन-, ये क्या इनकरेक्ट पूछा है, नॉट पूछा है, तो हमें इनकरेक्ट ढूंढना है। ये तो सभी के सभी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। तो फिर इनकरेक्ट क्या है? इनकरेक्ट ये है। तो ये हमारा आंसर क्या होगा? Answer is that A, iodine value is less than 7। चलिए यहां पर देखते हैं हाइड्रोक्स, ये डेफिनेशन आप लोगों ने पढ़ी होगी, hydroxyl value, saponification value, iodine value, water number, acid value, saponification point, solid fat index. इसको एस एफ आई को डिटरमाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, जो आपका परसेंटेज ऑफ फैट सॉलिड है उसका जो टेम्परेचर है इस पर वो मेल्ट होता है, उसके बीच में ग्राफ खींचा जाता है और ये मेल्टिंग रेंज और सॉलिडिफिकेशन रेंज के बीच का जो एक रिलेशन होता है उसको बताता है। तो देखिए acid value below 0.2, saponification value 200 to 245, iodine value less than 7, ये सभी के सभी क्या है, करेक्ट है। तो इनकरेक्ट क्या था बेटा आंसर? इनकरेक्ट आंसर क्या था? ए। ए में जिसमें ब्रॉड बोला गया था, जो पीक थी वो ब्रॉड बोली गई थी। तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, आपको 3 की वैल्यू पता हो, आपको एसिड वैल्यू पता हो, आपकी सपोनिफिकेशन वैल्यू पता हो, आपको आयोडीन वैल्यू पता हो, तो आपका काम बड़ी आसानी से बन जाएगा। आपका काम बड़ी आसानी से बन जाएगा। कैसे बन जाएगा कि आपको एलिमिनेशन मेथड से आंसर निकाल सकते हो आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। The purpose of paraben in syrup is as, Himachal Pradesh drug inspector 2012, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। The purpose of paraben, paraben क्या होते हैं? पैराबेन क्या होते हैं सबसे पहले याद रखना, ये methyl and propyl ester of, propyl esters of para hydroxy benzoic acid. याद रखना इनको शॉर्ट में इसलिए paraben, para hydroxy benzoic acid, para, para, para से पैरा हाइड्रोक्सी, बेन से बेंजोइक एसिड, पैराबेन। तो ये क्या होते हैं? ये एस्टर होते हैं। और किस टाइप के एस्टर होते हैं? प्रिजर्वेटिव एस्टर्स होते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। ये सबसे ज्यादा यूज होने वाले, ये सबसे ज्यादा यूज होने वाले सबसे पॉपुलर टाइप के प्रिजर्वेटिव होते हैं। कौन बेटा? पैराबेन्स। याद रखिएगा इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो आपने पढ़ ही लिया, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने एक्सप्लेनेशन भी कर दिया। The following test are usually performed for the rubber closure except, बताइए next. The following test are usually performed through rubber closure. Rubber closure के लिए कौन-कौन से टेस्ट परफॉर्म होते हैं, एक को छोड़कर। यहां पर पूछा गया है कि एक नहीं होता, वो नहीं होता वो हमें बताना है। जो होते हैं वो तो हमें पता है, ये पूछा, ये नहीं पूछा गया, पूछा गया एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब जो कि नॉट। तो पेनिट्रेशन टेस्ट करते हो, क्लोजर, क्लोजर जो आपके वाइल के ऊपर जो वाइल रहता है ना आपका, उस वाइल के ऊपर एक क्लोजर लगाता है, रबर का क्लोजर रहता है। उस रबर के क्लोजर में कौन-कौन से टेस्ट लगाते हैं? तो कौन-कौन से टेस्ट? पेनिट्रेशन देखोगे आप, सिरिंज का पेनिट्रेशन हो रहा है कि नहीं। एक्सट्रैक्टिव टेस्ट देखोगे कि ऑटोक्लेविंग के दौरान, ऑटोक्लेविंग के दौरान उसमें से कोई किसी टाइप का कंपोनेंट निकल के प्रिपरेशन में तो नहीं पहुंच गया। फ्रेगमेंटेशन टेस्ट, फ्रेगमेंटेशन टेस्ट में हम क्या करते हैं, सुई को पर्ज करके देखते हैं, जो निडल रहती है उसको पर्ज करके देखते हैं, उसमें इंसर्ट करके देखते हैं कि कोई टुकड़ा या कोई पीस निकल कर आपकी प्रिपरेशन में तो नहीं आ रहा। तो तीनों टेस्ट तो हम लगाते हैं, ए भी लगाते हैं, बी भी लगाते हैं और सी भी लगाते हैं। पेनिट्रेशन टेस्ट, एक्सट्रैक्टिव टेस्ट और फ्रेगमेंट। तो लगाते क्या नहीं है? डिसोल्यूशन टेस्ट। डिसोल्यूशन टेस्ट तो किसके लिए लगता है? टैबलेट कैप्सूल के लिए लगता है। किसके लिए लगता है बेटा? टैबलेट और कैप्सूल के लिए। टैबलेट कैप्सूल के लिए करेंगे आप, ठीक है। चलिए, हाँ, सेल्फ सीलेबिलिटी भी होती है। देखिए ये सारे के सारे टेस्ट आपके कौन-कौन से हैं? Residue on evaporation, pH of aqueous extract और extractive test, reducing substances test, sterility test, fragmentation test, residue on evaporation और पेनिट्रेबिलिटी टेस्ट। नेक्स्ट टेस्ट पर आते हैं।
Dose dumping is a problem in the formulation. ये जीडीसी के बच्चों का फेवरेट क्वेश्चन, जीडीसी के बच्चों का favourite question, dose dumping is a problem. किसकी प्रॉब्लम है बेटा डोज डंपिंग, बताइए किसकी होती है? डोज डंपिंग मतलब sudden release of drug, sudden release of dose which create, which create problem just like side effect is called the dose dumping. Dose dump, suddenly निकल रहा है डोज, ठीक है। तो इसमें जो आंसर होगा ये नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम का एक ड्रॉबैक होता है। किसका? नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम का। और यहाँ पर नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम कौन सी दिखाई दे रही है? केवल ये option D, modified release drug product. कौन सा बेटा? Modified release drug product. आँख बंद करके लगा दीजिए, <laughs> परसों ही पढ़ा था। हाँ बेटा, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आने से पहले फिर से मैं आपको याद दिला दूँ कि इस जो आज जो क्लास चल रही है इसका जो टेस्ट है कल 26 दिसंबर, अ, 2022 को 9 पीएम पर ओपन होगा और ये टेस्ट ओपन रहेगा कब तक? 9 पीएम 27 दिसंबर 2022 तक। ओके, तो ये टेस्ट आप दीजिए और इसकी मैंने आपको स्टेप्स पहले भी बताई थी, जो लोग लेट ज्वाइन किए थे उनके लिए मैं बता देता हूँ कि सबसे पहले आपको हमारे प्ले स्टोर पर जाकर, मतलब गूगल के प्ले स्टोर पर जाकर हमारी ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा, उसको इंस्टॉल कीजिए और उसके बाद विजिट पर, अ, अ, बैच पर जाइए, बैच पर विजिट कीजिए, बैच का ऑप्शन ओपन करिए ऐप पर और प्लस का बटन दबाइए। प्लस का बटन दबाएँगे आप तो उसमें आपको ऑप्शन खोलेंगे तो उसमें आपका बैच कोड का ऑप्शन आएगा, तो उसमें batch code G D C D I आप डालेंगे तो उसके बाद आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। ध्यान से दीजिएगा, टेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें, हो सकता है कि बहुत सारे क्वेश्चन इसमें, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें आपको, अ, एग्जाम में पूछे जा, पूछे जाएँगे। चलिए next question, tonicity is one of the formulation, tonicity, tonicity is one of the, uh, formulation parameter in which of the following dosage form. Tonicity, tonicity मतलब आपका किसका? ऑस्मोटिक प्रेशर, टोन किसकी होनी चाहिए? जो डायरेक्टली ब्लड, ब्लड में इंजेक्ट किए जाते हैं। कौन किसकी होनी चाहिए? जो डायरेक्टली ब्लड में इंजेक्ट किए जाते हैं।
ब्लड में हालाँकि इमल्शन और ये भी करते हैं, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन क्या है दिया हुआ है clear, large volume parenteral, large volume parenteral ऐसी प्रिपरेशन, ऐसी पेरेंटल प्रिपरेशन जिनका वॉल्यूम 100 एम एल से ज्यादा होता है वो क्या कहलाती है, 100 एम एल या 100 एम एल से क्या होता है, लार्ज वॉल्यूम कहलाती है। स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल में टोनोसिटी इतनी ज्यादा जरूरी नहीं है, स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल के लिए, स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल के लिए टोनोसिटी इतनी जरूरी नहीं है, लेकिन स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल आप आईवी फ्लूइड में दोगे, आईवी फ्लूइड में दोगे तब उस समय आपको टोनोसिटी को मेंटेन करना पड़ेगा। चलिए यहाँ पर देखिए स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल और लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल में फटाफट मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूं कि वॉल्यूम 100 एम एल और 100 एम एल से कम है तो क्या कहलाते हैं वो स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल, और वॉल्यूम 100 एम एल से ज़्यादा मतलब 101 से 1000 एम एल तक का वॉल्यूम क्या कहलाता है, लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल। कौन कौन से रूट्स हम किससे दे सकते हैं स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल के लिए, कौन कौन से रूट फॉलो कर सकते हैं, इंट्रावीनस, इंट्रामस्कुलर, सबकुटेनियस, और लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल के लिए आईवी और कुछ एक नॉन आईवी यूज कर सकते हो। कौन कौन सी यूनिट दे, दे सकते हैं हम, सिंगल और मल्टीपल यूनिट दे, दे सकते हैं इसमें स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल के फॉर्म में, लेकिन लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल केवल और केवल सिंगल, सिंगल ही दिए जाते हैं। स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल के लिए प्रिजर्वेटिव यूज करना मस्ट है क्योंकि मल्टी डोज होती है। यहाँ पर लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल के लिए हम प्रिजर्वेटिव यूज नहीं करते। बफर का जरूरत भी हमें स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल के लिए जरूरत होती है, स्मॉल वॉल्यूम के लिए इतनी ज़्यादा बफर की जरूरत, लार्ज वॉल्यूम के लिए बफर की जरूरत इतनी ज़्यादा नहीं होती। आइसोटोनिसिटी पर जाएं तो स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल के लिए नॉट एसेंशियल, बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल नहीं है, लेकिन, लेकिन लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल के लिए इट, इट मस्ट, ये मस्ट है, ठीक है। पायरोजेनिसिटी आपका स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल के लिए एसेंशियल पैरामीटर है और इसके लिए मस्ट है। चलिए नेक्स्ट पर आते हैं। Which one of the following comes under type 1 glasses used for the container? Which one of the following comes under type 1 glasses used for the container? ये क्वेश्चन अभी हम लोगों ने, ये क्वेश्चन अभी हम लोगों ने सेंट्रल, इससे पहले क्वेश्चन नंबर शायद 7 या 8 में किया था, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों से चाहूंगा, मैंने पूरा बता दिया कौन कौन से इसके लिए किस ग्लासेस के, आ, में आता टाइप 1 के ग्लास का नाम क्या होता है, क्या नाम होता है टाइप 1 ग्लास का, कौन सा क्या नाम होता है बेटा, बोरोसिलिकेट ग्लास। कौन सा, borosilicate glass. Soda lime treated glass type 2, soda lime treated glass कौन सा होता है, टाइप 2। ये क्या होता है, टाइप 1, ये टाइप 2 और ये टाइप 3, और ये कुछ नहीं होता, ये कुछ नहीं होता, ये तो दोनों को मिक्स लिख दिया साथ में। करेक्ट आंसर क्या होगा, ये बोरोसिलिकेट ग्लास। क्या होगा आंसर, बोरोसिलिकेट ग्लास।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। The following test are used for evaluation of parenteral except, Tamil Nadu DI का 2019 का क्वेश्चन है। इवोल्यूशन पेरेंटल के लिए सभी टेस्ट यूज करते हैं, कौन सा टेस्ट यूज नहीं करते? कौन सा टेस्ट यूज नहीं करते? स्टेरिलिटी टेस्ट हमेशा करते हैं, मस्ट है ये तो। पायरोजन टेस्ट हमेशा करते हैं, ये भी मस्ट है। क्लैरिटी टेस्टिंग भी करते हैं। कौन सा टेस्ट? फ्राइबिलिटी टेस्टिंग, ये किसके लिए किया जाता है बेटा? टैबलेट के लिए करते हैं हम। किसके लिए करते हैं बेटा? टैबलेट के लिए। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? बी। एक्स जो आपके पैरामीटर्स हैं, इवोल्यूशन पैरामीटर आपके सामने लिखे हुए हैं, एक बार मैं ब्रीफ में आपको बता देता हूं पेरेंटल के इवोल्यूशन पैरामीटर कौन-कौन से। Packaging integrity, integrity test, pyrogen test, clarity testing, sterility testing. Package integrity में leaker test, bubble test, visual inspection, pressure और vacuum decay, chemical pressure test आप यूज करते हो। इसके अलावा आपका वाटर हैमर टेस्ट और ब्लू स्पार्क टेस्ट यूज किया जाता है। पायरोजन टेस्ट में तीन टेस्ट, साम टेस्ट, लाल test, Limulus amoebocyte lysate test और तीसरा test monocyte activation test. <clears throat> Clarity testing में हम आएंगे, क्लैरिटी टेस्टिंग में हम देखेंगे तो यहाँ पर लिमिट्स रहती है। पार्टिकल साइज 10 माइक्रोन और उससे बड़े हैं तो 50 पार्टिकल कंसिडरेबल है। पार्टिकल साइज है 25 माइक्रोन और उससे ज़्यादा है तो 5 पार्टिकल पर एमएल कंसिडरेबल है। और यदि पार्टिकल आपके 50 माइक्रोन से बड़े हैं तो किसी भी टाइप का पार्टिकल कंसिडरेबल नहीं है। ठीक है, अब स्टेरिलिटी टेस्टिंग की बात करें तो यहाँ पर स्टेरिलिटी टेस्टिंग में देखेंगे दो टाइप से टेस्ट करते हैं, डायरेक्ट, ठीक है, डायरेक्ट इनोकुलेशन मेथड और मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन मेथड। ये दो तरह की मेथड होती है जो हम यूज करते हैं स्टेरिलिटी टेस्टिंग के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question. In the preparation of the calamine lotion sodium citrate is use as, बताइएगा इसका आंसर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए अभी तक आंसर नहीं आया आप लोगों की तरफ से। चलिए बहुत बढ़िया। बफरिंग एजेंट सिट्रेट है ना, तो ये सस्पेंडिंग एजेंट होता है, ना ही सोल्युबलाइजर होता है, ना ही बैक्टीरियोस्टेटिक है। सिट्रेट है, सिट्रेट मतलब आपका कैसा बफरिंग एजेंट, पीएच मेंटेन कर, आ, आपका, आ, पीएच मेंटेन करने का काम करता है बफरिंग एजेंट।
कैलामाइन लोशन के डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट रहते हैं। कैलामाइन जो मेन ड्रग है आपकी, जिंक ऑक्साइड यूज करते हैं, बेंटोनाइट यूज करते हैं, ग्लिसरीन यूज करते हैं और सोडियम सिट्रेट यूज किया जाता है। ये पीएच आपकी जो स्किन पर अप्लाई करना है तो स्किन की पीएच कैसी होती है, एसिडिक होती है। कितनी होती है बेटा, 5.5। <clears throat> स्किन की पीएच कितनी होती है, 5.5 होती है। तो आपने सिट्रेट, सिट्रेट कैसा होता है आपका, एसिडिक बफर होता है, तो आपने यूज कर लिया, बहुत ही अच्छी। <clears throat> Next, emulsifying agent act by which of the following mechanism. Central DI 2019 का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन शायद आप लोग इस क्वेश्चन से पहले भी रूबरू हो चुके होंगे, हो चुके हैं कि नहीं? यस, चाहूँगा इसका आंसर सभी लोगों से सही। जो ठीक है, आंसर क्या कर रहे हैं, अरे रे, आप मेन काम को कई लोग क्या आंसर दे रहे हैं, ए वन एंड टू ओनली, कुछ लोग दे रहे हैं वन एंड थ्री ओनली, कुछ लोग दे रहे हैं टू एंड थ्री ओनली। और मैं आपको बता दूँ फॉर your information, one, to और थ्री तीनों ही मैकेनिज्म फॉलो करते हैं आपके इमल्सीफाइंग एजेंट। ये इंटरफेशियल फिल्म को रिड्यूस करते हैं। सर्फेक्टेंट जो रहते हैं, इमल्सीफाइंग एजेंट तीन तरह के होते हैं, surfactant, synthetic surface active agents, दूसरे हाइड्रोकोलॉइड्स और तीसरे फाइनली डिवाइडेड सॉलिड्स। ठीक है, फाइनली डिवाइडेड सॉलिड तीनों तरह के होते हैं। और मोर और लेस सभी को अगर देखें, हम मोटे मोटे तौर पर देखें तो ये कैसे एनी how emulsion को स्टेबलाइज करने का काम करते हैं, चाहे वो इंटरफेशियल फिल्म बना, इंटरफेशियल फिल्म बनाकर, चाहे वो कॉलिसेंस को, कॉलिसेंस, कॉलिसेंस मतलब फ्यूजन ऑफ ग्लोब्यूल्स, उसको रिड्यूस करके, और चाहे वो इंटरफेशियल टेंशन किसके, ऑयल और वाटर के बीच की इंटरफेशियल टेंशन है उसको रिड्यूस करके कर सकते हैं। आपने पढ़ा होगा emulsions are thermodynamically unstable system which can be, which can be stabilise by the use of emulsifier. कैसे स्टेबलाइज किया इमल्सीफायर ने? इंटरफेशियल फिल्म बनाकर, कॉलिसेंस को प्रिवेंट कर कर और इंटरफेशियल टेंशन को रिड्यूस करके। तो क्या होगा करेक्ट आंसर? वन, टू एंड थ्री।
इंटरफेशियल फिल्म देखा होगा आप लोगों ने, ये तो मैन रहती है, ये आपने देखा होगा। ये देखिए, चलिए इसको एक्सप्लेनेशन पे आते हैं। तो कैसे करते हैं, सबसे पहला कोलिसेंस को रिड्यूस करना है आपको। ये तीन इसके फंक्शन है कोलिसेंस को रिड्यूस। कोलिसेंस मतलब ये आपकी जो ग्लोबुल्स आपको दिखाई दे रही हैं, ये आपस में फ्यूज नहीं होनी चाहिए। उनको फ्यूज ना होने देने के लिए सर्फेक्टेंट क्या कर लेता है, लेयर बना लेता है। लेयर बनाने के कारण क्या होगा बेटा, ये लेयर बनेगी तो एक तो फ्यूज नहीं होंगी, कोलिसेंस रुक जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, इंटरनल फेज इंटरनल फेज बनी रहेगी। क्या बनी रहेगी, इंटरनल फेज इंटरनल फेज जैसी बनी रहेगी। इंटरनल फेज इकट्ठा होने, इंटरनल फेज को इकट्ठा नहीं होने देना हमें, इंटरनल फेज को ड्रॉपलेट के फॉर्म में बने, बने रहने देना है, तभी आपका, तभी आपका इमल्शन स्टेबल रह पाएगा। तीन टाइप के इमल्सीफाइंग एजेंट रहते हैं, सिंथेटिक इमल्सीफाइंग एजेंट या सरफेस एक्टिव एजेंट या सर्फेक्टेंट, दूसरा हाइड्रोफिलिक कोलॉइड, तीसरा फाइनली डिवाइडेड सॉलिड्स। ठीक है, यहाँ पर तीन की मैकेनिज्म ऑफ एक्शन अगर देखें तीनों की, इंटरफेशियल फिल्म थर्मोडायनेमिकल स्टेबलाइजेशन करेंगे, formation of a rigid interfacial film, ये क्या करेंगे, इंटरफेशियल टेंशन को रिड्यूस करना, thermodynamic stabilization, rigid interfacial film mechanical barrier create करना और इलेक्ट्रिक डबल बैरियर क्रिएट करना, जिसके कारण क्या हो, रिपल्शन हो, जीटा पोटेंशियल बढ़ जाए। चलिए, the following method are use for evaluation of suspension except. Suspension को इवैल्यूएट करने के लिए कौन-कौन सी मेथड यूज करते हैं और क्वेश्चन के हिसाब से कौन सी यूज नहीं करते। तो यूज करने वाली जो मेथड है वो आपकी sedimentation method, electrokinetic method, micromeritical method. ये स्टरलाइजेशन मेथड आप किसके लिए यूज करते हैं बेटा, किसके लिए यूज करते हैं हम, स्टराइल प्रोडक्ट्स के लिए करते हैं। किसके लिए, स्टराइल प्रोडक्ट्स के लिए। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी।
यूज़ करने वाली जो मेथड है वो आपकी sedimentation method, electrokinetic method, micromeritical method. ये स्टरलाइजेशन मेथड आप किसके लिए यूज़ करते हैं, किसके लिए यूज़ करते हैं हम?
बहुत ही अच्छे।
स्टराइल प्रोडक्ट्स के लिए करते हैं। किसके लिए? स्टराइल प्रोडक्ट्स के लिए।
नेक्स्ट आते हैं, enteric coating of tablet can be made by which of the following coating material. कौन सा कोटिंग मटेरियल आप यूज करते हो एंटेरिक कोटिंग, कोटेड टैबलेट बनाने के लिए?
बहुत ही अच्छी। नेक्स्ट आते हैं, enteric coating of tablet can be made by which of the following coating material.
कौन सा कोटिंग मटेरियल आप यूज़ करते हो एंटेरिक कोटिंग कोटेड टैबलेट बनाने के लिए?
क्या होगा आंसर करेक्ट? सी, कोटिंग के लिए, एंटेरिक कोटिंग। एंटेरिक कोटिंग का मतलब होता है कि हमें ऐसी टैबलेट प्रिपेयर करनी है जो कि स्टमक में ड्रग का रिलीज ना करके कहां पर करे, स्मॉल इंटेस्टाइन में। उसके लिए आप क्या यूज करोगे, pH sensitive polymer, smart polymer use करोगे। कौन सा होता है smart polymer? CAP, cellulose acetate phthalate. तो ऑप्शन में क्या है, सी, सेलुलोज एसीटेट थैलेट, ये रहा, ये पीएच सेंसिटिव पॉलीमर होता है। क्या होता है बेटा, ये पीएच सेंसिटिव पॉलीमर होता है और स्पेशली एल्कलाइन या न्यूट्रल पीएच पर जाकर ये अपना इंपैक्ट शो करता है। इसके अलावा जितने भी थैलेट्स होते हैं, जितने भी थैलेट्स होते हैं वो सब के सब पीएच सेंसिटिव पॉलीमर होते हैं। तो क्या करेंगे, ये पीएच सेंसिटिव पॉलीमर होते हैं तो ये क्या करेंगे, आपकी, आपकी जो ड्रग है उसको, उसको जो रिलीज है वो कहां पर मेंटेन करेंगे, स्मॉल इंटेस्टाइन में। हम एंटेरिक कोटिंग करते क्यों हैं, क्या एडवांटेज एंटेरिक कोटिंग के लिए? तो एंटेरिक कोटिंग के लिए तीन चार एस्पेक्ट्स ध्यान में रखने पड़ते हैं कि ऐसी, ऐसी ड्रग जो कि स्टमक में डिग्रेड हो सकती है तो उसके लिए एंटेरिक कोटिंग करोगे, ऐसी ड्रग जो कि आपका स्टमक को इरिटेट कर सकती है उसके लिए एंटेरिक कोटिंग करोगे, या फिर तीसरा इस टाइप की हो सकती है कि आपका ड्रग का रिलीज आपको कहां पर लेना है, स्मॉल इंटेस्टाइन में ही लेना है रेदर देन दी स्टमक, तो उसके लिए आप इस फिनोमेना को, एंटेरिक कोटिंग फिनोमेना को यूज करोगे। चलिए आगे बात करते हैं इसके कौन-कौन से पॉलीमर होते हैं जो कि एंटेरिक कोटिंग पर्पज के लिए यूज किए जाते हैं। शलाक, यूड्राजिट, यूड्राजिट, यूड्राजिट कौन से, एल और एस, ठीक है, cellulose acetate phthalate, hydroxypropyl methyl cellulose phthalate, ये सभी के सभी, ये सभी के सभी क्या होते हैं, पीएच सेंसिटिव पॉलीमर होते हैं या एंटेरिक पॉलीमर होते हैं, जो कि, जो कि टैबलेट को कहां पर डिसइंटीग्रेट करते हैं, कहां पर डिसॉल्व कराते हैं, कहां पर, स्मॉल इंटेस्टाइन में। Disintegration time enteric coated tablet का कितना होता है, 180 मिनट। कितना होता है बेटा, 180 मिनट, इसको याद रखिएगा।
Hydroxy propyl methyl cellulose
Next question, which of the following is not use an emulsifying agent. चलिए फटाफट इसका आंसर बताएंगे। मैं अभी आपको दो तीन क्वेश्चन पहले ही इसका डिस्क्रिप्शन में इसका आंसर था,
कहाँ पर डिसॉल्व कराते हैं, कहाँ पर? स्मॉल इंटेस्टाइन में। डिसइंटीग्रेशन टाइम एंटेरिक कोटेड टैबलेट का कितना होता है? 180 मिनट। कितना होता है बेटा? 180 मिनट। इसको याद रखिएगा।
बताइए।
Next question, which of the following is not use an emulsifying agent. चलिए फटाफट इसका आंसर बताएंगे। मैं अभी आपको दो तीन क्वेश्चन पहले ही इसका डिस्क्रिप्शन में इसका आंसर था।
तो करेक्ट, करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? सर्फेक्टेंट यूज करते हैं, बराबर करते हैं। हाइड्रोफिलिक कोलाइड्स यूज करते हैं, बराबर यूज करते हैं। फाइनली डिवाइडेड सॉलिड बराबर यूज करते हैं, तीनों यूज करते हैं हम। तो क्या यूज नहीं करते हैं हम? इलेक्ट्रोलाइट्स यूज नहीं करते।
क्या यूज नहीं करते? Electrolyte as a emulsifying agent. Electrolytes कहां पर यूज किए जाते हैं, थोड़ा सा आप मुझे अगर बता दें तो मैं आपको थोड़ा सा हिंट, अगर आप बता सकें तो अच्छी बात है, नहीं बताएंगे तो मैं आपको हिंट दूंगा थोड़ी सी। इलेक्ट्रोलाइट किस किस कौन से डिस्पर्शन सिस्टम में स्टेबिलिटी बढ़ाने के लिए आप यूज करते हो, सबसे पहली चीज।
यूज नहीं करते, electrolyte as a emulsifying agent. Electrolytes कहाँ पर यूज, थोड़ा सा आप मुझे अगर
इलेक्ट्रोलाइट्स आप as a as a flocculating agent, flocculating agent आप कहां पर यूज करते हो सस्पेंशन की स्टेबिलिटी को इनहांस करने के लिए।
कौन से डिस्पर्शन सिस्टम में स्टेबिलिटी बढ़ाने के लिए आप यूज करते हैं,
चलिए बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छा। चलिए ध्यान से सुन रहे हैं बातें, कुछ लोगों की तो बातें चल ही रही हैं, इधर उधर की बातें लग रहे हैं। सीरियस हो जाए, बी सीरियस, एग्जाम है सर पर।
आप as a as a flocculating agent, flocculating agent आप कहाँ पर यूज करते हो?
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। Which of the following is a synthetic sweetener? Synthetic sweetener कौन सा है इसमें से, बताइएगा फटाफट आंसर, जल्दी से आंसर कीजिएगा और एक क्वेश्चन और सही करिएगा। कौन सा इनमें से सिंथेटिक स्वीटनर होता है, बताइए बेटा फटाफट। मेघालय DRUG INSPECTOR EXAM 2019 का क्वेश्चन है,
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर
बताइए। इजी है तो बताइए, सभी लोगों से इसका आंसर चाहूंगा, जितने लोग हैं सभी से इनका आंसर चाहूंगा, बताइए
बताइए क्या फटाफट आंसर, जल्दी से आंसर कीजिएगा और एक क्वेश्चन और सही करिएगा।
कौन सा होगा बेटा। ग्लूकोज तो नेचुरल होता है, सॉर्बिटॉल नेचुरल होता है, सुक्रोज नेचुरल होता है।
मेघालय
मैंने यहां पर आपको पूछा है बेटा सिंथेटिक, सो सिंथेटिक क्या बचा? एस्पार्टेम। एस्पार्टेम के अलावा एलिटेम,
आंसर चाहूंगा, बताइए।
सैकरिन, ये आपके as a synthetic sweetening agent होते हैं। एस्पार्टेम के बारे में बता दूं, ये ना तो कार्सिनोजेनिक होता है ना बिटर आफ्टर टेस्ट होता है, बस इसका जो स्वीटनिंग इंडेक्स होता है ओनली 200 टाइम्स होता है। मतलब ये सुक्रोज के कंपैरिजन में 200 टाइम्स स्वीट, स्वीट होता है, जबकि सैकरिन लगभग लगभग 500 टाइम्स मोर स्वीट होता है।
ये आपके
चलिए, तो सिंथेटिक स्वीटनर की लिस्ट भी है और नेचुरल स्वीटनर की लिस्ट भी है। सिंथेटिक में, नेचुरल में देख लीजिए sucrose, lactitol, mannitol, erythritol, sorbitol, glucose. Synthetic में देखेंगे आप पाएंगे aspartame, neotame, sucralose, cyclamate, saccharin, alitame. Saccharin carcinogenic होता है, याद रखिएगा आप।
बहुत बढ़िया, very good. Next question, substance exist in more than one crystalline form is known as. Tamil Nadu drug inspector exam का क्वेश्चन है, फिर से आपके सामने है। अच्छा पेपर बनाते हैं तमिलनाडु डीआई वाले, बहुत अच्छा पेपर बनाते हैं। पेपर अगर ऐसा फॉलो हो जाए हमारे एग्जाम्स में तो मजा आ जाए, या फिर हरियाणा वाला पेपर फॉलो हो जाए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। इजी होगा आप लोगों के लिए, जो पढ़ लिए होंगे उनके लिए बहुत ईजी होगा, बेहद ईजी होने वाला है क्वेश्चन। बताइए। Compound which is exist more than one form is called the polymorph. क्या कहलाता है बेटा? पॉलीमॉर्फ कहलाता है। पॉलीमॉर्फ कंपाउंड्स वह कंपाउंड्स होते हैं जो मोर देन वन, नाम ही है उनका poly. Poly means many, poly का मतलब होता है मैनी, मॉर्फ्स मतलब फॉर्म, मॉर्फ्स मतलब फॉर्म। तो नाम में ही उसका काम छिपा हुआ है, नाम में ही उसकी पहचान छुपी हुई है। Polymorphs compound exist more than one form, polymorph कहलाते हैं। और एक ही कंपाउंड के बहुत सारे पॉलीमॉर्फ होते हैं, जैसे आपने कोकोआ बटर का नाम सुना होगा, थियोब्रोमा ऑयल, चार पॉलीमॉर्फिक फॉर्म होते हैं, alpha, beta, beta dash and gamma. याद रखिएगा इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट होती है लेकिन केमिकल प्रॉपर्टी सिमिलर होती है, ठीक है। केमिकल, क्योंकि एक ही सिंगल, सिंगल केमिकल मॉलिक्यूल से निकलते हैं। बस हम क्या करते हैं, क्रिस्टलाइजेशन कंडीशन जो होती है, क्रिस्टलाइजेशन, क्रिस्टल्स जब बनते हैं, क्योंकि पॉलीमॉर्फ्स क्या होते हैं, क्रिस्टल्स होते हैं, तो क्रिस्टलाइजेशन जो कंडीशंस होती है उनको हम चेंज कर दें थोड़ा बहुत, तो आपको पॉलीमॉर्फ्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पॉलीमॉर्फ, पॉलीमॉर्फ आपको मिल जाएँगे। चलिए, बीटा इज मोर स्टेबल, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए, तो पॉलीमॉर्फ को स्ट-, आपको स्टडी करने के लिए कुछ फिजिकल मेथड की जरूरत पड़ती है, उनको याद रख लीजिएगा, इनसे क्वेश्चन आता है। तो कौन-कौन सी फिजिकल, अम, अ, कैरेक्टरिस्टिक डिटर्मिनेशन की मेथड है, मतलब फिजिकल कैरेक्टराइजेशन की मेथड है, DSC, differential scanning calorimetry, XRD, X-ray diffraction method, polarising microscope, dissolution study, IR analysis, DSC and DTA. DSC का फुल फॉर्म आपने पढ़, पढ़ ही लिया था, डिफरेंशियल स्कैनिंग कैलोरीमेट्री, और डीटीए का डिफरेंशियल थर्मल एनालिसिस। दूसरा आपका नेक्स्ट हॉट स्टेज माइक्रोस्कोपी, ये ट्रांजिशन टेम्परेचर निकालते हैं इससे, और लास्ट है पोलराइज्ड लाइट माइक्रोस्कोपी। इतनी सारी मेथड्स हैं, इतनी सारी मेथड्स हैं। हाँ, D X R D M Bragg law applicable होता है। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छी, बहुत बढ़िया। चलिए, ऐसे, ऐसे कमेंट्स जब मिलते हैं तो हमारी एनर्जी चार गुना बढ़ जाती है कि आप लोग केयरफुली हमें सुन रहे हो, ठीक है ना, केयरफुली सुन रहे हो और उससे एक्स्ट्रा आंसर मैं पूछने वाला हूं, उस क्वेश्चन का आंसर पहले से ही दे रहा हूं, मुझे बड़ी खुशी होती है। चलिए next, class 100 clean room is defined as a room in which particle count in the air. Class 100 room, central drug inspector exam 2011 का क्वेश्चन है।
पूछने वाला हूँ उस क्वेश्चन का आंसर पहले से ही दे रहा हूँ, मुझे बड़ी खुशी होती है।
चलिए फट इसका आंसर आप लोगों से बेहद जल्दी चाहूँगा, जल्दी से इसका आंसर कीजिए आप लोग फटाफट।
Is defined as a room in which particle count in air.
नाम ही है उसका क्लास हंड्रेड रूम, मतलब, मतलब है not more than hundred per cubic foot of 0.5 micron size particle और लार्जर साइज पार्टिकल।
इसका आंसर जल्दी चाहूँगा, जल्दी से इसका आंसर कीजिए आप।
नाम ही इसका है, क्या है आपका? चलिए मैं हट जाता हूं, क्वेश्चन पूरा दिख जाएगा आप लोगों को,
नाम ही है उसका क्लास हंड्रेड रूम, मतलब, मतलब
क्वेश्चन पूरा नहीं दिख रहा है।
hundred per cubic foot of 0.5 micron size particle और लार्जर साइज पार्टिकल। नाम ही इसका है, क्या है आपका? चलिए मैं हट जाता हूँ, क्वेश्चन पूरा दिख जाएगा आपको, क्वेश्चन पूरा नहीं दिख रहा है।
क्या होगा आंसर? ढीले नहीं पड़ी है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर सभी लोगों से चाहूंगा मैं, इसका आंसर कीजिए आप लोग। क्या है आंसर? सी कैसे हो जाएगा बेटा? सी आंसर कैसे हो जाएगा? छोटे पार्टिकल कैसे कंसीडरेबल है? बड़े पार्टिकल, छोटे पार्टिकल कंसीडर, बड़े पार्टिकल कंसीडर रहते हैं,
बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर सभी
not, not the smaller. आप इसमें कंफ्यूज हो रहे होगे, इसमें नहीं कंफ्यूज होना हमें। चलिए
क्या है आंसर?
आंसर क्या है? एक देखिए, class hundred room, class hundred area, class ten thousand area, class one lakh area. तो डेफिनेशन आपके सामने है। क्लास हंड्रेड का मतलब है particle count in air not more than hundred per cube foot of point five micron size और लार्ज साइज पार्टिकल। यहां पर आप देखेंगे कि पार्टिकल, जो पार्टिकल है कितने साइज के, जीरो पॉइंट फाइव माइक्रोन, और जो एरिया है वो एरिया हंड्रेड पर क्यूबिक फुट। तो ये जो होता है क्लास हंड्रेड एरिया स्टेराइल और एसेप्टिक प्रिपरेशन के लिए हम स्टेराइल और एसेप्टिक एरिया कहलाता है, और class ten thousand area manufacturing area कहलाता है, और class one lakh area packaging and storage area कहलाता है।
और लार्ज साइज पार्टिकल। यहाँ पर आप देखेंगे कि पार्टिकल, जो पार्टिकल है कितने साइज के,
चलिए, the storage temperature of soft gelatin capsule, soft gelatin capsule के लिए स्टोरेज टेम्परेचर क्या होना चाहिए बताइए फटाफट।
स्टेराइल और एसेप्टिक प्रिपरेशन के लिए हम स्टेराइल और एसेप्टिक एरिया कहलाता है, और क्लास टेन थाउजेंड एरिया एरिया कहलाता है, और class one lakh area packaging and storage area कहलाता है।
आंसर क्या होगा?
चलिए, The storage temperature of soft gelatin capsule, soft gelatin capsule के लिए स्टोरेज टेम्परेचर क्या होना चाहिए, बताइए फटाफट।
क्या होगा आंसर? इसका जो आंसर होना चाहिए, आपने देखा होगा कि रूम टेम्परेचर के आसपास होना चाहिए, रूम टेम्परेचर से कम होना चाहिए इसका temperature, storage temperature. Room temperature हमारा कितना होता है? 25 से 27 के आसपास होता है। तो इसका आंसर जो होगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? रूम टेम्परेचर मैंने बोला रूम टेम्परेचर थोड़ा सा कम, 21 से 24 डिग्री सेंटीग्रेड। कितना बेटा? 21 से 24 डिग्री सेंटीग्रेड इसका आंसर होगा, बी आंसर। देखिए यहाँ पर शेल का स्पेसिफिकेशन लिखा हुआ है। शेल जो रहती है आपका जिलेटिन से बनी होती है और प्लास्टिसाइज होती है, किससे? ग्लिसरीन सॉर्बिटॉल से। मॉइस्चर 6 टू 10% होता है। साइज बहुत सारे होते हैं, triple zero, double zero, zero, one two three four five. Shape single soft gelatin capsule को वन पीस कैप्सूल बोला जाता है। किस टाइप का मटेरियल इसमें फिल किया जाता है? मटेरियल किस टाइप का फिल करते हैं बेटा? लिक्विड और सस्पेंशन फिल कर सकते हैं। हर्मेटिकली सील्ड होता है और इसका स्टोरेज जो टेम्परेचर रहता है 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड। तो आंसर के हिसाब से सबसे नियर अबाउट जो आंसर है वो आंसर क्या है आपका? 21 टू 24 था। Vanishing cream is an ointment that may be classified, central drug inspector 2019। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सभी लोगों से इसका आंसर चाहूँगा, फटाफट आंसर करिए। Vanishing cream is an ointment that may be classified as,
Vanishing cream is an ointment that may be classified, central drug inspector 2019। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सभी लोगों से इसका आंसर चाहूँगा, फटाफट आंसर करिए। Vanishing cream is an ointment that may be classified as,
बताइए आंसर किस टाइप का बेस होता है। देखिए ऑइंटमेंट में चार तरह के बेस यूज करते हैं। एक होता है आपका ओलिएजिनस बेस, जिसको हम क्या नाम देते हैं, आ, आपका हाइड्रोकार्बन बेस भी बोलते हैं। दूसरा होता है आपका अब्जॉर्प्शन बेस। तीसरा होता है वाटर, वाटर रिमूवल बेस, या उसको हम इमल्शन बेस नाम देते हैं। और एक चौथा होता है वाटर सॉल्युबल बेस, जिसमें आप क्या यूज करते हो, मैक्रोगोल, पीईजी। तो आंसर क्या होगा? ऑब्वियस सी बात है, वेनिशिंग क्रीम क्या होती है, इमल्शन से होती है, तो क्या होगा आंसर? इमल्शन बेस होगा। चार टाइप के बेस होते हैं आपके ऑइंटमेंट के। एक होता है आपका अब्जॉर्प्शन बेस, दूसरा होता है आपका कौन सा, हाइड्रोकार्बन बेस, तीसरा आपका इमल्शन बेस और चौथा होता है आपका वाटर सॉल्युबल बेस। तो आंसर क्या होना चाहिए? इमल्शन बेस। वेनिशिंग क्रीम और कोल्ड क्रीम, कोल्ड क्रीम भी इसी कैटेगरी में आएगी बेटा। चलिए, which is water soluble antioxidant, इनमें से कौन सा वाटर सॉल्युबल एंटीऑक्सीडेंट होता है? वाटर सॉल्युबल, याद रखना। देखिए दो तरह के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, एक वाटर सॉल्युबल और दूसरा water insoluble. Central Meghalaya DI 2019 का क्वेश्चन है, बताइए फटाफट।
इनमें से कौन सा वाटर
वाटर बेटा लेसिथिन वाटर सॉल्युबल कैसे हो जाएगा? लेसिथिन आंसर कैसे दे रहे हो? लेसिथिन तो हो ही नहीं सकता। लेसिथिन क्या होता है? लिपिड होता है। आंसर क्या है? Correct answer A, hydroquinone. Hydroquinone is, is the only the in options में अगर देखें तो एकमात्र ऐसा ये ऑप्शन ये आपका बी सी डी जो आपके कैसे हैं, वाटर इनसॉल्युबल है, मतलब फैट सॉल्युबल है, इनमें से एकमात्र ये कैसा है, वाटर सॉल्युबल। देखिए lipophilic ointment, propyl gallate, BHT, BHA, lecithin और हाइड्रोफिलिक में सोडियम सल्फाइड, मेटाबाइसल्फाइड और हाइड्रोक्विनॉन। एंटीऑक्सीडेंट क्या होते हैं, सबसे पहली चीज जानने वाली बात है। Antioxidant are those substances which oppose the oxidation process by the chain blocking process और बाय दी, uh, रिड्यूसिंग एक्शन और बाय दी सिनर्जिस्टिक एजेंट और बाय दी चीलेटिंग एक्शन। ये चार एक्शन होती हैं किसकी, एंटीऑक्सीडेंट की, जो हम फॉलो करते हैं ऑक्सीडेशन से ड्रग को बचाने के लिए, क्योंकि ड्रग हमारी ऑक्सीडाइज होकर खराब हो सकती है आपकी प्रिपरेशन में, तो उसके लिए आप क्या यूज करते हो बेटा, एंटीऑक्सीडेंट यूज करते हो। Micro encapsulation technique is use for the getting. Micro encapsulation technique के एडवांटेज क्या है? Micro encapsulation technique is used for getting, मतलब क्या एडवांटेज है, क्यों इसको हम यूज कर रहे हैं। जिन लोगों ने माइक्रो इनकैप्सुलेशन प्रोसेस पढ़ी होगी उनको बहुत अच्छे से पता होगा, इसके पांच सात इसके एडवांटेज होते हैं। उन पांच सात में से यहाँ पर तीन ऑप्शन में अवेलेबल है। Option A taste masking. Micro encapsulation एक कोटिंग जैसी प्रोसेस होती है, तो जहां भी कोटिंग होगी टेस्ट की मास्किंग जरूर जरूर होगी। दूसरी सस्टेन्ड रिलीज, जहां पर सस्टेन, जहां पर कोटिंग होगी या किसी टाइप का पॉलीमर यूज होगा तो वहां पर सस्टेन्ड रिलीज तो आएगा। साथ ही साथ यदि सस्टेन्ड रिलीज अगर आ रहा है तो गैस्ट्रिक इरिटेशन भी क्या होगा बेटा, कम होगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D, all of the above. Correct answer क्या होगा बेटा, ऑल ऑफ द अबव। चलिए तो ये आज के एग्जाम्पल है। Weight variation limit as per IP for tablet weighing 300 mg is, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Weight variation IP, IP Indian pharmacopoeia के अकॉर्डिंग पूछा गया है, ये लेटेस्ट पढ़ा होगा। इसमें टैबलेट को तीन तरह से हम बताते हैं आईपी में। स्मॉल साइज की टैबलेट जिसका वेट कम होता है, एक मीडियम साइज की टैबलेट जिसका वेट मीडियम होता है, और एक लार्ज साइज की tablet less than, less than 80 mg, sorry less than 80 mg, ये स्मॉल साइज की टैबलेट 80 टू 250 mg, 80 से 250 mg कैसी होगी? मीडियम साइज की। मोर देन 250 mg ये कैसी होगी? लार्जेस्ट साइज की। और साइज जितना ज्यादा टॉलरेंस लिमिट उतनी ही कम। तीन टॉलरेंस लिमिट होती है इसमें, ये तीन टॉलरेंस लिमिट आपके सामने, ये 2.5 नहीं होती टॉलरेंस लिमिट। तो यहाँ पर देखेंगे साइज 300 mg के है, मतलब मतलब साइज वेट इसका ज्यादा है, तो कहने का मतलब ये है कि इसमें टॉलरेंस रेंज जो एक्सेप्टेंस रेंज होगी टॉलरेंस की वो कम होगी। कितनी होगी? Answer B, plus minus five percent. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था।
साइज़ जितना ज़्यादा टॉलरेंस लिमिट।
देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है आईपी और यूएसपी दोनों के अकॉर्डिंग ये आपकी स्मॉल साइज की टैबलेट हो गई, ये स्मॉल, ये मीडियम और ये लार्ज। 80 mg और लेस कैसी होगी आपकी स्मॉल साइज की। वहीं आई यूएसपी बोलती है कि 130 mg और उससे छोटे साइज की जो टैब, टैबलेट होती है, छोटे वेट की टैबलेट, वो क्या होती है? स्मॉल। यूएसपी कह, आईपी कहती है कि 80 से 250 mg के बीच की मीडियम साइज की टैबलेट होती है और 130 से 324 mg की मीडियम टैब, मीडियम साइज की टैबलेट होती है according to USP. More than 250 mg large size की tablet according to IP, more than 324 according to USP large size की टैबलेट। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा, लिमिट को क्वेश्चन आते हैं। Chilsonator used for the, Chilsonator कहां पर यूज करते हैं हम इसको बताइए? टैबलेट कोटिंग में, कैप्सूल फिलिंग में, कैप्सूल काउंटिंग में, एट टैबलेट ग्रेनुलेशन में।
More than 250 mg, large size की tablet according to IP, more than 324 according to USP, large size की tablet.
Chilsonator use for option A tablet coating, क्या करते हैं? क्या कैप्सूल फिलिंग के लिए करते हैं, क्या कैप्सूल काउंटिंग के लिए करते हैं, या फिर टैबलेट ग्रेनुलेशन के लिए करते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर मैं सभी लोगों से चाहूंगा। चलिए, ज्यादातर लोग सही आंसर कर रहे हैं, कैप्सूल फिलिंग।
Option A tablet coating, क्या करते हैं?
hmm,
या कैप्सूल फिलिंग के लिए करते हैं, या कैप्सूल काउंटिंग के लिए करते हैं, या फिर टैबलेट ग्रेनुलेशन के लिए करते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर मैं सभी लोगों से चाहूंगा। चलिए, ज़्यादातर लोग सही आंसर कर रहे हैं।
चलिए, ये आपके सामने मशीन है, चिल्सोनेटर कैप्सूल फिलिंग के लिए, होफाइजर बल्क पाउडर फिलिंग के लिए, ओशाका जो है आपका बेस्ड ऑन वाइब्रेटर प्रिंसिपल, ये फिलिंग के लिए यूज करते हैं, Perry bulk powder, Eli Lilly for pelletise और granular material, Janasi powder pellet granules and tablet के लिए, फार्मेटिक बल्क पाउडर फिलिंग के लिए।
चलिए, ये आपके सामने मशीन है, चिल्सोनेटर
चलिए आगे बढ़ते हैं। Wurst's process,
कैप्सूल शाखा जो है आपका based on
Wurst's process means, इसका मतलब क्या होता है? वर्स्टस प्रोसेस का मीनिंग बताइए आप।
मटेरियल।
Powder pellet granules and tablet के लिए, फार्मेटिक बल्क पाउडर फिलिंग के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। Wurster's process, Wurster's process means, इसका मतलब क्या होता है? वर्स्टर प्रोसेस
आपकी ये बस्टर प्रोसेस क्या होती है? माइक्रो कैप्सूल बनाने की एक मेथड है। इसमें आप coacervation, pan coating, solvent evaporation और एयर सस्पेंशन सभी मेथड यूज करते हैं। जो एयर सस्पेंशन मेथड है वो क्या कहलाती है आपकी? वर्स्टर प्रोसेस कहलाती है। क्या कहलाती है बेटा? वर्स्टर प्रोसेस, इसको याद रखिएगा। जो एयर सस्पेंशन और पैन कोटिंग मेथड होती है वो सॉलिड मटेरियल के इनकैप्सुलेशन के लिए हम यूज करते हैं। बाद बाकी जो भी मेथड होती हैं, मल्टी ओरिफाइस हो, चाहे कोसर्वेशन फेज सेपरेशन हो, चाहे सॉल्वेंट एवापोरेशन हो, चाहे स्प्रे ड्राइंग एंड कंजीलिंग हो, ये लिक्विड और सॉलिड दोनों की फिलिंग के लिए आप यूज करते हैं।
आपकी वर्स्टर प्रोसेस।
चलिए, lecithin is an type of surfactant. Lecithin किस टाइप का सर्फेक्टेंट है? चलिए बताइए इसको, उसको छोड़िए, अभी आगे बढ़ जाइए। लेसिथिन किस टाइप का सर्फेक्टेंट है?
मल्टी ओरिफाइस फेज सेपरेशन हो, चाहे सॉल्वेंट एवापोरेशन हो, चाहे स्प्रे ड्राइंग एंड कंजीलिंग हो, ये लिक्विड और सॉलिड दोनों की फिलिंग के लिए आप यूज करते हैं। चलिए, lecithin is an type of surfactant.
एम्पोलाइटिक किस टाइप का? एम्पोलाइटिक।
किस टाइप का सर्फेक्टेंट है? चलिए बताइए इसको।
एनायनिक में आपके सोप सल्फेट सल्फोनेट आते हैं, कैटायनिक में आपके क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड्स आते हैं। नॉन आयनिक की बहुत बड़ी कैटेगरी आती है, इनके ऊपर कोई चार्ज नहीं आता। ट्विन और स्पान नॉन आयनिक कैटेगरी में आते हैं, और एम्फोटेरिक में N alkyl amino acid, lecithin और बीटेंस आते हैं। इसलिए करेक्ट, करेक्ट आंसर क्या होगा? डी डेली। क्या? Ampholytic. Borax and beeswax combination is used in,
आते हैं कैटायनिक में क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड्स आते हैं। नॉन आयनिक की बहुत बड़ी कैटेगरी आती है, इनके ऊपर कोई चार्ज नहीं आता। ट्विन और स्पान नॉन आयनिक कैटेगरी में आते हैं, और एम्फोटेरिक में एन एल्काइल अमीनो एसिड, लेसिथिन और बीटेंस आते हैं। इसलिए करेक्ट करेक्ट आंसर क्या होगा? डी डेली। क्या? Ampholytic. Borax and beeswax combination is used in,
क्या होगा आंसर? आंसर करिए इसका फटाफट। Borax and beeswax combination is used in, चलिए ये बेटा किसके लिए यूज करते हैं हम? कोल्ड क्रीम के लिए हम ये कॉम्बिनेशन यूज करते हैं। देखिए ये कोल्ड क्रीम का पूरा कंपोजिशन ब्रिटिश फार्माकोपिया का formula, almond oil, emollient, solvent, vehicle purpose के लिए हम यूज करते हैं। व्हाइट बीजैक्स स्टिफनिंग एजेंट होता है इसमें, बोरेक्स आपका इसमें इमल्सीफाइंग एजेंट होता है, क्रीम सारे इमल्शन, इमल्शन होते हैं। इसके अलावा रोज वाटर और ऑयल ऑफ रोज आप यूज करते हो।
करते हैं हम कोल्ड क्रीम के लिए हम
Next, disintegration time limit as per foreign effervescent tablet. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें ज्यादातर बच्चे इसको सही करेंगे, मुझे उम्मीद है, बहुत उम्मीद है मुझे इसमें कि ज्यादातर बच्चे इस क्वेश्चन को सही करेंगे।
बोरेक्स आपका इसमें इमल्सीफाइंग एजेंट होता है, क्रीम सारे इमल्शन होते हैं। इसके अलावा रोज वाटर और ऑयल ऑफ़ रोज आप
चलिए फटाफट करिए।
Next, disintegration time limit as per foreign tablet.
कितना
बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादातर बच्चे
कितना होगा बेटा answer? Answer is that five minute. कितना? फाइव मिनट। फाइव मिनट किसके लिए? इफरवेसेंट के लिए। लेस देन थ्री मिनट्स किसके लिए होता है? डिस्पर्सिबल के लिए। थ्री मिनट्स किसके लिए होता है? डिस्पर्सिबल के लिए। और फिफ्टीन मिनट्स और उससे कम होता है आपका नॉर्मल कंप्रेस टैबलेट के लिए। और आपका जो फ़िल्म कोटेड रहती है, फ़िल्म कोटेड जो टैबलेट रहती है उसका कितना होता है? थर्टी मिनट्स। शुगर कोटेड जो रहती है उसका रहता है सिक्सटी मिनट्स। इनको याद रखिएगा, ये बहुत काम की चीज है, ये दिया हुआ है आपका। इफरवेसेंट टैबलेट का five minute, less than five minute, uncoated tablet fifteen minute, USP के हिसाब से थर्टी मिनट होता है। उसके बाद फिल्म कोटेड का thirty minute, sugar coated tablet का सिक्सटी मिनट, एंटेरिक कोटेड का आपका टोटल वन एट्टी मिनट होता है। हार्ड जिलेटिन कैप्सूल का आपका फिफ्टीन मिनट्स या कुछ बुक में थर्टी मिनट्स भी लिखा हुआ है, और सॉफ्ट का होता है सिक्सटी मिनट। चलिए, quality control test of suppositories include, कौन कौन से टेस्ट आप परफॉर्म करोगे क्वालिटी कंट्रोल सपोजिटरी के लिए? कौन कौन से टेस्ट बेटा?
आपका टोटल वन एट्टी मिनट होता है। हार्ड जिलेटिन कैप्सूल का आपका फिफ्टीन मिनट्स या कुछ बुक में थर्टी मिनट्स भी लिखा हुआ है, और सॉफ्ट का होता है सिक्सटी मिनट। चलिए, क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट ऑफ़
चलिए, सबसे पहला मेल्टिंग रेंज टेस्ट होता है, ब्रेकिंग टेस्ट होता है, डिसोल्यूशन टेस्ट होता है। तो क्या हो जाएगा answer? D, all of the above. Answer क्या हो जाएगा? D, all of the above. तो देखिए कौन कौन से टेस्ट होते हैं सपोजिटरी के इवोल्यूशन के लिए अगर देखें, appearance test, uniformity of weight test, melting range test, micro और मैक्रो रेंजिंग दो तरह की होती है, लिक्विफिकेशन टाइम और softening time specially rectal suppository के लिए आप यूज करोगे। ब्रेकिंग टेस्ट, कितनी जल्दी टूटेगी या कितनी देर में टूटेगी, उसके लिए आप ब्रेकिंग टेस्ट अप्लीकेबल है। और साथ ही साथ आप क्या यूज करोगे? डिसोल्यूशन टेस्टिंग आप यूज करोगे, क्योंकि ये सॉलिड डोजेस फॉर्म में आता है। सपोजिटरी किसमें आता है बेटा? सॉलिड डोजेस फॉर्म में, इसलिए आपको इसकी डिसोल्यूशन टेस्टिंग भी करनी पड़ेगी। चलिए, for preparation of primary emulsion by peppermint oil, कौन सा ऑयल बेटा? पेपरमेंट ऑयल। तो जो रेशियो क्या होगा, रेशियो क्या होगा पेपरमेंट ऑयल? आंसर बताइए फटाफट, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, मैंने आपको ट्रिक बताई है इसकी, ये ट्रिक आपको याद होनी चाहिए।
आता है बेटा? सॉलिड डोज फॉर्म में, इसलिए आपको
F M V O,
for preparation of primary
fixed oil, F for fixed oil, four, M for mineral oil, three, two for volatile oil और वन ओलियोरेजिन मतलब वन।
क्वेश्चन है, मैंने
Four four two one, three two one, two two one और वन टू वन। क्या होगा आंसर? पिपरमेंट ऑयल किसमें आएगा? सबसे पहले बताइए, ये बताइए पिपरमेंट ऑयल किसमें आएगा? पिपरमेंट ऑयल किसमें आएगा? वोलेटाइल ऑयल में। ठीक है, देखिए fixed oil, castor oil, cod liver oil, olive oil, almond oil, ये फिक्स्ड ऑयल में आते हैं। मिनरल ऑयल में पैराफिन ऑयल, वोलेटाइल ऑयल में क्या आएगा आपका? Turpentine oil, peppermint oil, sandalwood oil, cinnamon oil. हमारे क्वेश्चन में क्या पूछा है? क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? पिपरमेंट ऑयल के बारे में। तो जो करेक्ट रेशियो जो हमारे पास आ रहा है वो करेक्ट रेशियो क्या आ रहा है? Two two one. Two two one किस ऑप्शन में जाएँगे? तो सी ऑप्शन में। बहुत से लोग गलती कर रहे थे, ये ट्रिक याद रखिएगा। मैंने बताया F for fixed oil, M for mineral oil, V for volatile oil, O for oleoresin, ये याद रखना है आपको। गलत कर रहे हैं अभी भी आप, ठीक है। तो यहाँ पर four two one, three two one, two two one, one two one, ये ऑप्शन रहने चाहिए करेक्ट। डी नहीं होगा बेटा, टू टू वन, डी कैसे हो जाएगा? वन टू वन, तो ओलियोरेजिन के लिए होता है। ये आपका फोर टू वन है किसके लिए? फिक्स्ड ऑयल के लिए। मैं फिर से बता देता हूँ, ये किसके है? आपके मिनरल ऑयल के लिए, और ये किसके लिए? आपका वोलेटाइल ऑयल के लिए। ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन बहुत आता है। और ये डी किसके लिए है? ओलियोरेजिन के लिए। क्लियर हो गया?
होगा बेटा टू टू वन डी कैसे हो जाएगा? वन टू वन, तो ओलियोरेजिन के लिए।
In which of the following transdermal drug delivery system the drug reservoir is totally encapsulated in the in a shallow compartment? किस टाइप के कंपार्टमेंट है? शैलो कंपार्टमेंट में कैसा इनकैप्सुलेटेड है? ये क्वेश्चन बड़ा टफ नहीं है, बड़ा सिंपल है। इनकैप्सुलेशन बोला है तो इनकैप्सुलेशन कौन से ऑप्शन में होगा आप बताइए। क्वेश्चन को आप पढ़ा भी नहीं होगा इन लोगों ने। मैट्रिक्स और रिजर्वायर सिस्टम अगर आपने पढ़े होंगे, अगर उनमें डिफरेंस पता होगा आपको मैट्रिक्स और रिजर्वायर सिस्टम में, तो क्वेश्चन बहुत आसानी से बनने वाला है, बहुत सिंपल तरीके से बनने वाला है।
किस टाइप के कंपार्टमेंट है? शैलो कंपार्टमेंट में कैसा इनकैप्सुलेटेड है? ये क्वेश्चन बड़ा टफ नहीं है, बड़ा सिंपल है। इनकैप्सुलेशन बोला है, तो इनकैप्सुलेशन कौन से ऑप्शन
बेटा इनकैप्सुलेटेड पूछा है, matrix is not encapsulated system, encapsulated नहीं होता मैट्रिक्स में। मैट्रिक्स में क्या होती है? ड्रग इस तरीके से बिखरी रहती है। अब यहां पर देखेंगे एडेसिव में भी नहीं हो सकता, माइक्रो रिजर्वायर में नहीं हो सकता। सही करेक्ट आंसर जो बनता है वो हमारा होता है membrane permeation controlled drug delivery system. ये देखिए मेम्ब्रेन कंट्रोल्ड
बेटा इनकैप्सुलेटेड
ड्रग ऐसे है, मेम्ब्रेन कंट्रोल्ड में ये आपका इनकैप्सुलेशन सिस्टम या फिर रिजर्वायर सिस्टम।
ड्रग इस तरीके से।
क्या होगा आंसर? आया समझ में? बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अगर ये इनकैप्सुलेशन पर ध्यान दिया होता तो इसका आंसर बी लगा देते आप। चलिए next, inadequate spreading of the coating solution in film coating before drying. आपने टैबलेट को, टैबलेट को क्या किया बेटा? कोट किया आपने टैबलेट को, क्या किया बेटा? कोट किया।
क्या होगा आंसर? आया समझ में? बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अगर ये इनकैप्सुलेशन पर ध्यान दिया होता तो इसका आंसर बी लगा देते आप।
टैबलेट को आपने क्या किया? कोट किया। और कोट किया, उसमें आपने ड्राइंग जो जो आपने कोटिंग की वो पूरी, पूरी तरह से क्या हुई? प्रॉपरली स्प्रेड नहीं हो पाई। प्रॉपरली स्प्रेड नहीं हो पाई तो कौन सी, कौन सी टाइप की, कौन सी टाइप की प्रॉब्लम क्रिएट होगी बेटा? डल फिल्म तो हेजिंग होती है, इसमें आपका कलर चेंज हो जाता है। ब्रिजिंग में आपका जो बाइसेक्ट में ब्रिजिंग हो जाती है, कलर वेरिएशन हो नहीं सकता, तो ऑरेंज जैसी सरफेस बन जाती है। ऑरेंज की सरफेस कैसी होती है? खुरदरी टाइप की होती है। तो ऑरेंज पील इफेक्ट, क्या होगा answer? C, orange peel effect.
कौन सी टाइप की, कौन सी टाइप की प्रॉब्लम क्रिएट
The use of colourant may be solve. Colourant का यूज किस प्रक्रिया को, किस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप यूज करते हो?
कलर वेरिएशन हो नहीं सकता। ऑरेंज जैसी ऑरेंज की सरफेस कैसी होती है?
कलरेंट का यूज।
खुरदरी टाइप की होती है। तो ऑरेंज पील इफेक्ट, क्या होगा answer? C, orange peel effect.
Colour variation problem कौन सी दिख रही है आपको? Picking is not colour problem, lamination is colour not colour problem, capillary तो होती नहीं है, तो क्या होगा answer? Mottling. Mottling variation in the colour. मैंने आपको उस समय बताया था कि प्रॉपर कलरेंट यूज करोगे तो आपकी मॉटलिंग प्रॉब्लम चली जाएगी। Slightly soluble compound, next question पर आते हैं, question number 47। Slightly soluble compound as per the IP specification of solubility is slightly soluble,
Colour not colour problem, capillary तो होती नहीं है, तो क्या होगा आंसर? मॉटलिंग, मॉटलिंग
क्या होगा आंसर? बहुत सिंपल क्वेश्चन है,
उस समय बताया था कि प्रॉपर कलरेंट यूज करोगे तो
बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। चलिए, one part in one, one part in ten to thirty part of solvent, ये तो क्या होता है? सॉल्युबल होता है।
स्लाइटली सॉल्युबल कंपाउंड,
ये कैसा होगा? ये आपका कैसा होता है? ये आपका हो गया सॉल्युबल,
क्या होगा आंसर? बहुत सिंपल क्वेश्चन है।
ये आपका स्पेरिंगली, स्पेरिंगली सॉल्युबल, ये क्या आपका स्लाइटली सॉल्युबल, और ये क्या है आपका फ्रीली सॉल्युबल। क्या है आपका फ्रीली सॉल्युबल। इसमें क्या पूछा है? स्लाइटली सॉल्युबल। स्लाइटली सॉल्युबल के हिसाब से जो आंसर होगा वो क्या आंसर देखिए, ये होगा स्लाइटली, स्लाइटली सॉल्युबल के हिसाब से आंसर क्या होगा? सी।
और ये क्या है आपका?
देखिए ये टेबल है, इस टेबल को आपको याद रखना, इंपॉर्टेंट टेबल है, मैं फिर से बोल रहा हूं आप लोगों को, बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है। Very soluble, less than one part of solvent required, freely soluble one to ten part of solvent required, soluble ten to thirty parts of solvent required, sparingly soluble thirty to hundred parts required, slightly soluble hundred to thousand, thousand parts are required, very slightly soluble thousand to ten, ten thousand parts of solvent required, और practically insoluble more than ten thousand parts. इसको याद रखिएगा। The system which release the drug in pre determined rate, क्या लिखा है इसमें? प्री डिटरमाइंड रेट, इसको क्या बोलेंगे आप? स्लो रिलीज अगर ड्रग हो रही है तो उसको बोलते हैं sustained release, slow release. Long acting, repeat action, लेकिन यहां पर बोला प्री डिटरमाइंड, कैसा बोला है? प्री डिटरमाइंड। ना तो लॉन्ग एक्टिंग हो सकता है, लॉन्ग एक्टिंग मतलब लंबे समय तक काम करे, वो सस्टेंड भी हो सकता है। रिपीट एक्शन मतलब बार बार जिसका एक्शन आ रहा है, लेकिन यहां पर इसके बारे में नहीं बोल रहे, यहां पर किसके बारे में पूछा जा रहा है बेटा कि प्री डिटरमाइंड रेट से जो ड्रग को रिलीज करता है उसको क्या बोलते हैं। तो आप कंट्रोल्ड रिलीज की डेफिनेशन पढ़ोगे तो आपको क्लियर मिल जाएगा। कंट्रोल्ड रिलीज का मतलब होता है कि release of drug from the dosage form with a predetermined, uh, predetermined rate is the called controlled release dosage form. Sustained का मतलब होता है gradually release of dosage form and produce prolong effect for longer duration.
से जो ड्रग को रिलीज़ करता है उसको क्या
For an ideal suspension the sedimentation volume should be, ideal suspension के लिए पूछा गया है, फ्लोकुलेशन इक्विलिब्रियम के बारे में बात हो रही है। किसके बारे में बात हो रही है बेटा? फ्लोकुलेशन इक्विलिब्रियम के बारे में बात हो रही है।
मतलब होता है gradually release of dosage form and produce prolong.
करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? Correct answer is that
For an ideal suspension
equal to the one.
volume should be. Ideal पूछा गया है।
देखिए सेडिमेंटेशन वॉल्यूम की वैल्यू वन होती है तो कोई भी सेडिमेंटेशन नहीं हो रहा, मतलब आइडियल सस्पेंशन है। सेडिमेंटेशन वॉल्यूम की वैल्यू जीरो है, देखिए सेडिमेंटेशन वॉल्यूम की वैल्यू जीरो है तो कंप्लीट सेडिमेंटेशन होता है, अनस्टेबल हो चुका है सस्पेंशन आपका। तो रेट ऑफ सेडिमेंटेशन को डिटरमाइन करने के लिए आप स्टॉक लॉ यूज करते हो, इसको भी याद रख लीजिएगा। चलिए चलिए ड्रग इंस्पेक्टर का ये जो आज की जो क्लास चल रही है, फार्माटेक की जो क्लास चल रही है, इसके जो, जो प्रैक्टिस जो टेस्ट होना होना है आपको फिर से बता दूं, जो लोग लेट ज्वाइन किए थे उनके लिए बता देता हूँ। ये टेस्ट का, आ, कल आपको 9 पीएम से परसों यानी 27 दिसंबर 9 पीएम तक आपके लिए अवेलेबल रहेगा, इसको आप दे सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाकर हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए और उसके बाद आप इंस्टॉल करने के बाद बैच में जाएंगे, उसके बाद प्लस का बटन क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको बैच कोड का ऑप्शन आएगा, उसमें बैच कोड आप G D C D I batch code add करेंगे तो आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए जाते जाते सही करके जाइए। The sweetening agar, sweetening agar commonly used in sweetening agents, sweetening agent misprint हो गया है, समझिएगा। Sweetening agent most commonly use in the chewable tablets कौन सी होती है च्यूएबल टैबलेट्स के लिए? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको समझिएगा। ये एजेंट है, इसको मैं एजेंट कर देता हूं, ठीक है। क्या होगा? Mannitol, mannitol most commonly use होने वाला च्यूएबल स्वीटनिंग एजेंट है जो कि च्यूएबल टैबलेट में यूज करते हैं। क्यों? ये negative heat of solution produce करता है, जिसके कारण कूलिंग सेंसेशन मिलता है। चलिए, तो आज का जो आपकी क्लास है, आज का जो लेक्चर है, I hope आप लोगों को मज़ा आया होगा। बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बनेंगे, इससे आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिला है और आप हो सकता है कि बहुत सारे क्वेश्चंस इस, इस, इसके थ्रू, आप इस टेस्ट के थ्रू एग्जाम में आ सकते हैं, मिलते जुलते क्वेश्चन। ओके, चलिए चलिए ध्यान रखिए अपना, पढ़ाई कीजिए, पढ़ाई का लेवल बढ़ाइए थोड़ा सा, एग्जाम नज़दीक है, बहुत सारी पढ़ाई करनी है हमें, अच्छे से पढ़ाई करनी है। Good night, take care, bye bye, ध्यान रखिए अपना, मिलते हैं फिर नेक्स्ट यूट्यूब लेक्चर में।
चलिए ध्यान रखिए अपना, पढ़ाई कीजिए, पढ़ाई का लेवल बढ़ाइए थोड़ा सा, एग्जाम नजदीक है, बहुत सारी पढ़ाई करनी है, हमें, अच्छे से पढ़ाई करनी है। Good night, take care, bye bye.